Hey everyone, welcome to Doubtnut. I am yogesh Chandra shukla. स्वागत है आप सभी का इंडिया के बेस्ट एजुकेशनल प्लेटफॉर्म Doubtnut पर। और अब हम यहां पर लेकर आ रहे हैं एक One Shot वीडियो जो आपको क्लास 10th का ये जबरदस्त चैप्टर आपको पढ़ाने में हेल्प करेगा, जिसका ना नियंत्रण एवं समन्वय, इस दुनिया के लोगों का कंट्रोल करना है एंड coordination करना है, लोगों के शरीर को चलाना है। जनाब आपके शरीर में पाचन होता है, जनाब आपके शरीर में उत्सर्जन होता है, श्वसन होता है, परिसंचरण होता है, पर इन सब चीजों को चलाया कैसे जाता है? कि सोचो कि अगर तुम्हारे शरीर में खाना बहुत चला जाए और पाचन ना हो, सोचो कि शरीर में ऑक्सीजन की कमी हो जाए, और सोचो ऐसी और भी बहुत सारी चीजें अगर वो हो जाएं तो कंट्रोल कैसे करोगे? किडनी अपना काम प्रॉपर ना कर पाए तो कैसे कंट्रोल करोगे? या फिर मैं अगर एक बात कहूं कि आपका शरीर कुछ करना चाहे, जस्ट लाइक मान लो अभी आप खड़े हो, तब तो आपका हृदय बराबर चल रहा है, पर आपको अभी दौड़ना है तो तुम्हारे हार्ट को पता थोड़ी चलेगा कि आदमी दौड़ रहा है। कौन बताएगा कि यार वो दौड़ रहा है, उसको ज्यादा ब्लड चाहिए अब, या फिर मैं सांस ले रहा हूं, या कुछ भी ऐसी चीज। अचानक से कोई चीज बढ़ती घटती है तो हमारा शरीर कंट्रोल कैसे करता है, इस विषय के बारे में ये चैप्टर है और बहुत अच्छा चैप्टर है, छोटा भी है, बहुत बड़ा नहीं है, आराम से आप इस चैप्टर को आसानी से पढ़ सकते हैं। इस चैप्टर का मेन बेसिक मैं आपको बता रहा हूं बेटा कि जब भी आप नियंत्रण एवं समन्वय करेंगे तो इससे पहले कि मैं चैप्टर स्टार्ट करूं, वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने मित्रों के साथ साझा कर दीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को। बहुत सारा प्यार की जरूरत है आपको, आ, आपकी इस चैनल को, तो ये प्यार बनाए रखें। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो नियंत्रण, कंट्रोल कैसे होता है? अगर हम अपने शरीर में देखें तो हमारा शरीर दो चीजों से कंट्रोल होता है। पहला चीज ब्रेन, दिमाग। हमारा शरीर में इवन कुछ भी चीज जो हो रही है वो सब कुछ हमारे दिमाग से कंट्रोल होता है। डायरेक्टली इनडायरेक्टली हर एक चीज ब्रेन ही आ, करवाता है, ये बात है। दूसरी चीज, जो चीज ब्रेन डायरेक्टली नहीं कर सकता उसको कुछ हार्मोन्स, केमिकल के थ्रू भी मेंटेन करवाता है। तो हमारा शरीर दो नियंत्रण को मानता है। एक नियंत्रण है हार्मोनल केमिकल कंट्रोल, जिसे हम हार्मोनल नियंत्रण कहते हैं। दूसरा ब्रेन से, मतलब मस्तिष्क से कंट्रोल करवाता है, और उस कंट्रोल को हम कहते हैं न्यूरल कंट्रोल, क्योंकि न्यूरॉन से काम चलता है। तो ये दो कंट्रोल हमारे पूरे शरीर को निर्धारित करते हैं। तेजी कोई हार्मोन रिलीज करना हो, जैसे आपने सुना होगा कि यार शुगर का पाचन इंसुलिन करवाता है। आपने सुना होगा कि आपके शरीर का बीपी जो है वो एड्रेनालिन बढ़ाता है। आपने अगर नहीं भी सुना हो तो सुन लो कि भैया मेल के अंदर शुक्राणु जनन का निर्माण जो है वो टेस्टोस्टेरोन, एस्ट्रोजन, प्रोजेस्ट्रॉन, फीमेल के अंदर ये सब चीजें होती हैं, मेल के अंदर एंड्रोजेंस, टेस्टोस्टेरोन, ये सब होता है। तो ये सारे चीज हार्मोन्स ही तो हैं।
आपने सुना होगा जस्ट लाइक कि मान लो यहाँ पर मैं आग लगा दूँ ऐसे करके तो मेरा हाथ तुरंत हट जाएगा। ये कौन करवाया? ब्रेन करवाया। तो इन सभी चीजों को पढ़ना हमारा काम है। चलिए One Shot में आपको ncert के पॉइंट टू पॉइंट और लिखकर पॉइंट को समझाकर आपको आज इसे डिस्कशन करता हूं। तो वेरी फर्स्ट थिंग, अध्याय 6 है ये, नियंत्रण एवं समन्वय। और आपका नियंत्रण, आपका ब्रेन का कौन सा भाग क्या करता है, ब्रेन कितने भागों से मिलकर बना होता है, ब्रेन के कौन-कौन से काम हैं, मेन भाग कहां पर है, कितने भाग का क्या-क्या नाम है, ऐसे सभी विषयों पे आज हम चर्चा करेंगे। तो शुरुआत करते हैं ncert का सबसे पहला पॉइंट कि यार ब्रेन कंट्रोल कैसे करता है। मतलब अगर मैं कंट्रोल की बात करूं, नियंत्रण की बात करूं, तो आपका शरीर दो तरीके से नियंत्रण करता है। इसे दो पार्ट में बात कर सकते हैं। एक तो हो गया हमारे पास में हार्मोनल, हार्मोनल हो गया, और इसे हम कहेंगे भैया कि ये जो कंट्रोल है ना वो केमिकल कंट्रोल है, केमिकल कंट्रोल है। और दूसरा होता है आपके पास में न्यूरल, न्यूरल कंट्रोल, तंत्रिका कंट्रोल, तंत्रिका नियंत्रण, तंत्रिकीय नियंत्रण। तो दूसरा नियंत्रण हमारे पास में है तंत्रिकीय नियंत्रण, तंत्रिकीय नियंत्रण। तो दूसरा नियंत्रण हमारा है तंत्रिकीय नियंत्रण। और तंत्रिकीय नियंत्रण मतलब ये न्यूरॉन से होगा, और न्यूरॉन्स का हेड ऑफिस किधर है जी? ये है आपका ब्रेन। और ये हार्मोन्स वगैरह कौन रिलीज करते हैं? आपको पता है आपके शरीर में गजब गजब की ग्रंथियां हैं, वो ग्रंथियों से कंट्रोल होते हैं। तो इस तरीके से आपका मस्तिष्क, आपका ब्रेन, आपके हार्मोन्स, आपके तंत्रिका, ये सब कंट्रोल करते हैं आपके शरीर को। जैसे अगर मैं कहूं कि आपके शरीर में ज्यादा उपापचय होने लग जाती है थायराइड से, थायरोक्सिन से, तो ये लोग रिलेशन तो है ना भाई, आपकी बॉडी पे कुछ ना कुछ तो कर ही रहे हैं। ये जो कुछ भी कर रहे हैं यही नियंत्रण है, ये जो कुछ भी कर रहे हैं यही नियंत्रण है। हर एक चीज आपके शरीर में आंखू आँसू आने से लेकर, आपके शरीर में म्यूकस बनने से लेकर, आपके शरीर में पाचन होने से लेकर, यही दो लोग कंट्रोल करते हैं पूरी चीज को। अचानक से पीछे सांप आ जाए तो आपको भागना पड़ता है, ये ब्रेन ही बताता है। तो ये सारे कंट्रोल हमें बात करनी है। तो चलिए शुरुआत करते हैं जंतु तंत्रिका तंत्र। हम नियंत्रण करेंगे तो नियंत्रण को तंत्रिका तंत्र से कंट्रोल करते हैं, तो याद रखना मस्तिष्क से हम कंट्रोल करते हैं। सो कहानी यह है कि नियंत्रण समन्वय जो तंत्रिका तंत्र पेशी ऊतक द्वारा किया जाता है, तंत्रिका ऊतक और पेशी ऊतक, क्योंकि हमारे शरीर में कोई भी मूवमेंट इन्हीं दो लोगों से होता है। हम जैसे चलते हैं, जैसे मान लो मुझे हाथ आगे करना है, तो ये हाथ आगे कैसे हुआ पता है? मेरी पेशियों ने करवाया। तो आपके शरीर में न्यूरॉन्स और आपकी पेशियाँ, ये आपके शरीर का कंट्रोल करते हैं। चलना है, फिरना है, खड़े रहना है, क्या करना है, ये सब ये लोग कंट्रोल करते हैं, जिसके विषय में आप कक्षा नौवीं में पढ़ चुके होंगे। लेकिन जैसे आकस्मिक परिस्थिति, अचानक से आपने गरम-गरम पानी में हाथ डाल दिया, आकस्मिक परिस्थिति आ गई, छूना हमारे लिए खतरनाक हो सकता है। इसे पहचानने के अनुरूप अनुक्रिया की आवश्यकता होती है। हम कैसे पता लगाएंगे कि हम गर्म वस्तु को छू रहे हैं? कैसे पता चलता है? टच करने से, दूर से दिखता है गर्म पानी, तो मतलब बच्चों के अंदर वो डर नहीं होता। देखना बच्चे गाड़ी आ रही होती है दौड़ जाते हैं, क्योंकि उनके पास ब्रेन में अभी उतना कुछ नहीं भरा हुआ है, ठीक है। आग भी छू लेते हैं, आग कटवा लेते हैं, गिर जाते हैं। लेकिन जब हम बड़े होते जाते हैं तो हम अपने एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग हमें दिखता है, अच्छा आग है नहीं छूना है, सांप है भागना है। बच्चों को सांप से डर नहीं लगेगा, बच्चे सांप को अपने गले में ऐसा लटका लेंगे, लेकिन आप भागोगे सांप से, क्यों? क्योंकि आपको पता है वो चीज कि ये काटता है और हम मर जाते हैं। यही है सेंस, यही है ब्रेन, यही है नियंत्रण। तो समझ रहे हो बात को? तो हमारे पर्यावरण में सभी सूचनाओं का पता तंत्रिका कोशिकाओं के विशिष्टीकृत शिराओं द्वारा लगाया जाता है। आपके शरीर में आपको पता लगाने के लिए सेंस होता है, सेंस जिसे हम कहते हैं संवेदनाएं। आपके शरीर में कितने सेंस होते हैं? पांच संवेदनाएं होती हैं। पहली चीज, आग से बचना है तो हमें आंखों से दिखना चाहिए, जैसे दिखेगा नहीं पता कैसे चलेगा, पहली चीज आग की। दूसरा चीज, अगर मान लो गाड़ी वाड़ी आ रही है तो आवाज से भी हमें पता चल जाता है, ठीक है, मतलब कान से सुनकर भी हम किसी चीज का पता लगा सकते हैं, संवेदना वो भी है। इसके अलावा किसी चीज का टेस्ट करके जीभ, इससे भी हम पता लगा सकते हैं कि वो चीज क्या है। इसके अलावा हमारे पास में होती है त्वचा। तो कौन कौन हुई? आंख, नाक, कान, मुंह यानी जीभ और आपकी त्वचा। ये पांच सेंस हैं, ये पांच संवेदनाएं हैं जो बताती हैं कि भाई काम कैसे चल रहा है और ये काम कब होगा और ये क्या है, अच्छा है या बुरा है। हम जीवन में यही सीखते हैं, जीभ से टेस्ट कर करके क्या अच्छा है क्या बुरा पता चलता है, नाक से सूंघना, सूंघ सूंघ के पता चलता है क्या चीज है। जैसे कहीं मिट्टी का तेल, मिट्टी तेल लग रही है, गैस लीक हो रहा है, पता चलता है ना, यही सब सेंस है। तो आपके शरीर में पांच संवेदनाएं हैं, ये बात याद रख लेना। नाक हो गई, आंख हो गया, जीभ हो गई, आपका कान हो गया, आपकी त्वचा हो गई। ये पांच सेंस आपको संवेदनाएं देते हैं। और संवेदनाओं के देने के पीछे रीजन ये है कि इनके पास न्यूरॉन्स होते हैं मेरे बच्चे, न्यूरॉन्स। वो न्यूरॉन आपको ब्रेन तक सिग्नल लेकर जाते हैं। अब वो न्यूरॉन क्या है वही मैं बताऊंगा अभी आगे जाकर, ठीक है। तो ये प्रायः हमारी ज्ञानेंद्रियों में स्थित होते हैं। ये जो न्यूरॉन है हमारी ज्ञानेंद्रिय, हमारी संवेदना में होती हैं। जैसे आपका आन, आ, आ, कान का आंतरिक वाला भाग, इसके बाद नाक, जिह्वा और आदि के नीचे लिख लेना, आपकी हो गई त्वचा, त्वचा हो गई, और क्या बचा, कान हो गया, नाक हो गया, जिह्वा और आंख हो गया। ये सब संवेदी अंग है, ठीक है। संवेदी ग्राही स्वाद का पता लगाते हैं, जबकि घ्राण ग्राही गंध का पता लगाते हैं। तो नाक से गंध का पता चलता है, कान से आवाज आती है, आंख से हम विजुअलाइजेशन प्रकाश से देखते हैं, जीभ से हम केमिकल्स का रिसेप्टर्स कर सकते हैं, त्वचा से हम टच रिसेप्टर्स को पता लगाते हैं, त्वचा में जो चीज छुई जाएगी उसका पता हम लगा सकते हैं। ये है हमारा न्यूरॉन्स।
अब इसके बारे में सबसे पहले मैं आपको बता ही देता हूं, सबसे बेसिक डायग्राम है, आप इस डायग्राम को देख लीजिएगा, अगर आपसे बन जाए तो बहुत बढ़िया, नहीं बनता है तो आप इसे बहुत सिंपल वे में बना सकते हो, कोई बहुत बड़ा चीज नहीं है ये डायग्राम। ठीक है, इधर ऐसे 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 ब्रांच बना देना। ये कौन है, क्या है, कैसे बनता है, ये सारी चीजें अब यहाँ पर डिस्कशन हमें करनी होगी। ठीक है, तो ये पार्ट यहाँ पर आ गया, ऐसा लंबा सा चला गया। ये डिटेल में आपको इलेवेंथ में बहुत पढ़ाया जाता है, पर अभी आप टेंथ में हो तब भी थोड़ा बहुत पढ़ ही लो। ठीक है, तो ये पोर्शन हमारे पास में बनता है। तो ये हमारा न्यूरॉन्स है, कुछ नहीं रखा है भाई साहब, बस सिंपल सा आसान पार्ट है। मैं आपको बताता हूं, इस पार्ट को हम कहते हैं डेंड्रॉन। ठीक है, ये डेंड्रॉन है, इंग्लिश में भी यही कहते हैं, हिंदी में भी यही कहते हैं, हिंदी में और कुछ भी कहते हैं, पर आप इसे डेंड्रॉन ही जानना मेरे बच्चे, नहीं तो अलग से ना फिर बार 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 वही वही पढ़ना अच्छा नहीं लगता। डेंड्रॉन, यहां पर इंपल्स एक्सेप्ट किए जाते हैं, ये लोग एक्सेप्ट करते हैं इंपल्स को। इसके बाद ये क्या होता है, ये होता है साइटॉन, साइटॉन। ठीक है, साइटॉन के बाद ये वाला भाग क्या है, इसे हम कहते हैं एक्सॉन। ये क्या होता है भैया, ये होता है सिनेप्स। बस खत्म, सिनेप्स। ये पांच चीजें आपको ध्यान पे रखनी है, डेंड्रॉन, साइटॉन, एक्सॉन, सिनेप्सिस, यही है हमारा न्यूरॉन। यहां से सिग्नल आते हैं और ये सिग्नल होते हुए यहां से दूसरे सिग्नल में चले जाते हैं। यहां से इन, इन हुआ है और यहां से सिग्नल आउट हुआ है, ये दोनों मिलकर पूरा ब्रेन कंट्रोल करते हैं। यही है हमारे ब्रेन को नियंत्रित करने का तरीका। आइए थोड़ा सा देखते हैं यहाँ पर क्या क्या बना है। देखो ऐसे ब्रांच बने हुए हैं बढ़िया, इनके बीच में ये केंद्रक है, इसी को ये केंद्रक है मतलब न्यूक्लियस है, जैसे ये बीच में मैंने बनाया है ना यहाँ पर, ये ये क्या है, केंद्रक है, पर केंद्रक के बाहर क्या है, केंद्रक के बाहर साइटॉन है। केंद्रक, सॉरी ये केंद्रक है और केंद्रक के अंदर ये ध्रुविका, ध्रुविका को याद रखना, इसी को हम कहते हैं मेरे बच्चे डेंड्रॉन। यहां से इंपल्स आता है। इसके अलावा ये कोशिकी काय है जिसे हम साइटॉन कहते हैं, बीच में यहां पर भरा हुआ रहता है। इसके बाद ये भाग आगे की तरफ में बढ़ा, ये तंत्रिकाक्ष है, इसे अपन कहते हैं एक्सॉन। क्या कहते हैं बेटा इसे, एक्सॉन। अब एक्सॉन के ऊपर एक नीला नीला आप खास कलर का रंग देख रहे होगे, जो मैं यहां पर बनाने जा रहा हूं अब आपको, ठीक है। तो ये खास खास कर एक विशेष प्रकार का नीला नीला रंग देख रहे होगे, कहीं कहीं पे कुछ कुछ चीजें हैं और कहीं कहीं पर कुछ नहीं है। ये वैसे तो बहुत डिटेल है, इलेवेंथ में ही पढ़ेंगे, पर अभी आप इतना समझ लीजिए, माइलिन का आच्छद है, माइलिन का आच्छद है, और ये दोनों स्वान कोशिका से बने होते हैं। ये सब ट्वेल्थ का काम है, इलेवेंथ का, पर माइलिन आच्छद है इनके पास, ये बात जरूर ध्यान रखना। तो इनके पास माइलिन का आच्छद है, बढ़िया है भाई। इसके बाद ये तंत्रिका का अंतिम सिरा है जिसे मैंने सिनेप्स कह दिया था। टेंथ की सबसे अलग बात यही होती है कि यार बहुत कम शब्दों में बताता है और आपको उतना ही पढ़ना होता है। तो सिनेप्स, तो कितनी चीजें हैं, एक, अ, एक्सॉन पे, एक न्यूरॉन्स पे। पहला ये हो गया डेंड्रॉन, यहां से इंपल्स आया, फिर केंद्र की इकाई में गया, फिर एक्सॉन में गया, अंतिम सिरा में होते हुए आगे बढ़ गया। ये कहानी है। फिर सबसे आखिरी में आता है उसके अंत की कहानी, ठीक है। अंत में क्या-क्या होता है, तो अंत में समझ में आता है कि भाई ये जो जहां पे खत्म हुआ है, ठीक है, ये जाके खत्म कहां पर होता है, पेशी में। क्योंकि ब्रेन असल में काम कहां करवाएंगे, पेशी से ना। ब्रेन अब खुद थोड़ी ना हिलने जाएगा भाई कि चलो इसको हिलाओ हाथ को, वो क्या करेगा, पेशी तक बात पहुंचा देगी। पेशी क्या करवाती है, गतिशीलता करवाती है। हमारी पूरी बॉडी का जितना भी मूवमेंट है वो सब पेशियों के द्वारा निर्धारित होती है, गतिशीलता पेशियों के द्वारा निर्धारित होती है, तो ये पेशियों से ही होता है। तो यहां पर आने से पहले हमारा जो ये एक्सॉन है यहां तक तो आया, और इसके बाद यहां पर ऐसे ब्रांच बना दिया, ठीक है। तो ये यहां पर ऐसे ऐसे ब्रांच बन गए, तो इसका नाम होता है एक्सॉन। ये आपका हो गया टर्मिनल। टर्मिनल का मतलब होता है अंतिम सिरा। टर्मिनल का मतलब क्या होता है, अंतिम शिरा। और अंतिम शिरा ये पेशियों तक पहुंचा दिया, ये पेशियों तक पहुंचाता है। यहां पर भरपूर अमाउंट में होते हैं मेरे बच्चे माइटोकॉन्ड्रिया, इनके पास में भरपूर अमाउंट में पाया जाता है माइटोकॉन्ड्रिया, और वहीं से पूरा कॉन्सेप्ट आगे बढ़ता है, समझे, वहीं से पूरा कॉन्सेप्ट आगे बढ़ता है। माइटोकॉन्ड्रिया कहते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया की कहानी इसी को लेकर आगे लेकर जाती है, ठीक है। तो अब आगे जैसे आप ये देखो, ये कोशिका है हमारी, है ना, ये पेशी है, पेशी यानी वही, आ, मतलब पेशी जिसे अपन कहते हैं। यहां से तंत्रिका आया, उससे जुड़ गया। उसके बाद ये है तंत्रिका पेशी संधि, उन दोनों के बीच का ज्वाइंट, और ज्वाइंट आखिरी में जाके देखोगे तो कुछ ऐसा दिखाई देगा, पर अभी हम फिर बाद में इसे और डिटेल करेंगे कि ये है आपका तंत्रिका, ये है आपका तंत्रिका, ये है आपकी पेशी, पेशी के अंदर है माइटोकॉन्ड्रिया, और यहां से सारी चीज काम करेंगी। तो तंत्रिका कोशिका का चित्र है, तंत्रिका पेशी संधि है, दोनों आपको ये डायग्राम आपसे बनने चाहिए, आसान है, कोई बहुत बड़ा चीज इसमें नहीं दिखाई देगा आपको, ठीक है। तो ये हमारा कंट्रोल हो गया। अब पूरा शरीर हमारे न्यूरॉन से कंट्रोल होता है। न्यूरॉन सिग्नल बनाते हैं, कैसे बनाते हैं, इलेवेंथ का बहुत डिटेल पार्ट है जिसमें आप पढ़ेंगे इलेवेंथ में, पर यह बात फिलहाल बस इतनी याद रख लो कि न्यूरॉन्स ही है जो सिग्नल बनाने के लिए जाना जाता है, जो सिग्नल को ब्रेन में लेकर जाता है, वो पूरी पूरी बॉडी में लेकर जाता है, और ब्रेन को जाकर बताता है कि यार देखो वहां पर ना वाट लगी है, दिमाग खराब हो गया है, आग लग रही है, ये हो रहा है, वो हो रहा है, दिख रहा है, कोई अच्छा दिख रहा है तो आपको हंसी आने लग जाएगी, कोई बुरा दिख रहा है तो आपको दुख होने लग जाएगा। ये सब आपकी आंखों में, नाकों में, कानों में, जो जैसे कान में है, सुन रहे हैं आप, कोई अच्छा प्यार से वर्ड बोल रहा है तो बड़ा अच्छा लगेगा, गालियां देने लग जाएगा तो चिढ़ लगेगी। ये सारा कुछ कान से ब्रेन में ही जाता है और फिर ब्रेन निर्धारित करता है कि वो प्यार है कि वो गाली है।
समझे? क्योंकि अगर मान लो किसी और भाषा में आपको गालियां दे रहा है तो आपको वही बुरा नहीं लगेगा, तो आपको पता ही नहीं है। पर अगर आपको आपकी भाषा में गाली देगा तो आपके ब्रेन को पता है कि ये गाली है, तो वो बुरा मान जाएगा, आट हमें को गाली देता है, क्या बात कर रहा है, मारते हैं इसको, ऐसा कुछ। ठीक है, अब हम आते हैं प्रतिवर्ती क्रिया क्या होती है। प्रतिवर्ती क्रिया का मतलब होता है यार कि मतलब हमारी बॉडी में एक रिफ्लेक्स काम करता है, न्यूरल रिफ्लेक्स। जरूरी नहीं है कि हर कार्यक्रम के लिए हमें ब्रेन को ही बार-बार, अ, ब्रेन तक बात पहुंचानी चाहिए। जैसे अचानक से मान लो मैं बैठा हूं और यहाँ पे आजू-बाजू कहीं आग लगी है और मेरा हाथ गलती से उसके ऊपर में चला गया, तो वो सिग्नल ब्रेन तक नहीं जाएगा, वो अपने आप में हाथ हटा लूंगा, ये मुझे पता है। समझे बात को? जैसे अचानक से मैं तुम्हें बैठे बैठे अचानक से ऐसे फेंक दूं तुम्हारे पास में, तुम्हारी आंखें थोड़ी देर के लिए बंद हो गई होगी, ये तुम्हारा एक रिफ्लेक्स है, यही प्रतिवर्ती क्रिया, न्यूरल रिफ्लेक्स इसी को कहते हैं कि जब भी भैया हम तुम कोई काम कर रहे हैं तो काम कर रहे हैं तो ब्रेन तक नहीं जाना पड़ता है, तब हम जाते हैं स्पाइनल कॉर्ड तक। स्पाइनल कॉर्ड का मतलब होता है भैया जो आपका मेरुरज्जु है, मेरुरज्जु के अंदर एक भाग होता है, ये डायग्राम आप देख सकते हो कि जैसे मान लो गर्म पानी है, अब गर्म पानी है तो यहाँ पे गर्म पानी इसने सेंस किया और त्वचा में जो ग्राही होते हैं वहां से तंत्रिका कोशिका से होता हुआ ये पहुंच गया मेरुरज्जु में, मेरुरज्जु के अंदर गया, मेरुरज्जु से मस्तिष्क तक संदेश जाता, लेकिन मेरुरज्जु ही खुद ही से काम कर लेती। मेरुरज्जु बोली कि यार ये आग लगी है, एक काम करो इसे हटाओ वहां से, तो तुरंत वहां पर फिर सिग्नल भेजा और प्रतिसारण तंत्रिका कोशिका भेजा और ये वापस ले जाकर यहां से यहां तक पहुंचा दिया। इसे याद रखना मेरे बच्चे, इसे हम मोटर न्यूरॉन कहते हैं। ये मोटर न्यूरॉन आदेश है हमारे ब्रेन का और ये संवेदी तंत्रिका न्यूरॉन है, इसे हम कहते हैं सेंसरी न्यूरॉन। ये न्यूरॉन हमारा सेंसरी है, संवेदी है, ये संवेदनाओं को ले जाएगा, ये संवेदनाओं को ले जाता है, ये ले जाएगा, ये बात याद रखना, ये संवेदनाओं को ब्रेन तक ले जाएगा और ये संवेदना लेकर आता है, ये जो है ज्ञान लेकर आता है, ये जाके बताएगा हो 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 वहां पे आग लग गई है, है ना, जाओ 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 उसको बुझाओ, सिग्नल लाएगा, लाएगा संवेदनाओं पे। तो ये दो बातें बिल्कुल ध्यान रखना, बड़ा सिंपल है, एकदम क्लियर है कि जो सिग्नल लेकर जाता है उसे संवेदी न्यूरॉन्स कहते हैं, जो लेकर आता है वो मोटर न्यूरॉन है। लेकर गया मेरुरज्जु तक और मेरुरज्जु ने उसे तुरंत आदेश दे दिया, मेरुरज्जु ने उसे तुरंत आदेश दे दिया कि जाओ भाई जाओ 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 और तुम जो है यहाँ पर मोटर न्यूरॉन जो है ये यहाँ पर लेकर चले जाओ और यहाँ पर काम करवाना। तुरंत इसको बोलेगा कि हटाओ यार वहां से, हटाओ, आग लग चुकी है वहां पर, हटाओ, वहां पर धूल हो रही है, धूप हो रही है, जो भी है वो हटा देगा। बस इतना ही कॉन्सेप्ट है। अगर आपसे ना बने तो बस आप इतना कर लेना कि भैया ये हमारा अंग है मान लो, ठीक है। अब अंग के पास में से यहां पर आपके पास है संवेदी तंत्रिका, संवेदी तंत्रिका लेकर जाने वाला है, लेकर गया, मेरुरज्जु में लेकर गया। अब ये आगे का डिटेल पार्ट है कि मेरुरज्जु में कहाँ लेकर गया, पर लेकर गया मेरुरज्जु में। और मेरुरज्जु से उसके बाद जो है वो प्रेरक कहते हैं ना उसे, क्या कहते हैं हिंदी में, प्रेरक, आ, हाँ प्रेरक, वही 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 पार्ट है, प्रेरक। प्रेरक का मतलब होता है भैया मोटर, प्रेरक का मतलब होता है मोटर न्यूरॉन, और ये मोटर न्यूरॉन आता है और ये पहुंचेगा अंग में, और उसके बाद अंग जो है वो मूवमेंट करेगा। तो ये सारे मूवमेंट जो होंगे वो इनकी वजह से होते हैं कि ये यहां से वहां लेकर गया, वहां से लेकर आया, और लाने और ले जाने के बीच में ही पूरा सिग्नलिंग काम करता रहता है। ये हमारे प्रतिवर्ती प्रक्रियाओं का कार्यक्रम है, उसके हिसाब से ही चलेगा। हाँ ये ठीक है भाई, मान लिए कुछ बहुत हमारा प्रतिवर्ती क्रिया के द्वारा जल्दी जल्दी हो जाता है, जैसे आंख बंद करना, तुरंत अगर की, की चढ़ाने लग जाता है आंख बंद कर लेते हैं, ऐसा करके तुरंत बंद कर लेते हैं, या कोई बॉल मारेगा तुरंत ऐसा हाथ आगे कर लेते हो, ठीक है। तो ये सारी प्रतिवर्ती क्रियाएं जिसके लिए ब्रेन तक सिग्नल नहीं जाता है, वो मेरुरज्जु से ही कंट्रोल हो जाती है। ये सब बहुत लंबी लंबी बातें हैं। इलेवेंथ में जब आओगे ना मेरे पास पढ़ने के लिए, तब मैं ये सब चीज़ों को बहुत लंबा बताऊंगा कि प्रतिवर्ती क्रिया कौन सी होती है, कैसे प्रकार की होती है, कितना टाइप होता है, वगैरह वगैरह सब। अगले टॉपिक पे आते हैं जनाब, मानव मस्तिष्क, मानव का ब्रेन, ब्रेन के कितने भाग होते हैं। आपको अगर मैं पहले से ही शॉर्टकट कर दूं बेटा कि ब्रेन जो है ना जनरली तीन तरीके के होते हैं। ये भी ट्वेल्थ का, इलेवेंथ का बहुत डिटेल पार्ट है, पर मैं यहां पर हल्का हल्का आपको बताता हूं। हमारे पास पहला मस्तिष्क है अग्र मस्तिष्क, ये पहला भाग है। इसके बाद हमारे पास में आता है मध्य मस्तिष्क, ठीक है, ये भी बहुत डिटेल पार्ट है लेकिन आपको हल्का हल्का बताते हैं। इसके बाद आता है हमारे पास में पश्च मस्तिष्क। अगर मैं यहां पर कहूं कि आप ये जो चीज पढ़ रहे हैं, ये चीज जो बता रहे हैं, ठीक है, मस्तिष्क ऐसी होता है ना यार, हाँ ठीक है, मस्तिष्क सही लिखा मैंने, ठीक है। तो ये चीज होता है अग्र मस्तिष्क। तो अग्र मस्तिष्क में कौन कौन भाग आते हैं आपको पता है। इसमें सबसे पहला वर्ड आता है जिसे हम बात कहते हैं प्रमस्तिष्क, जिसे अपन कहेंगे सेरी, सेरिब्रम, ठीक है, जिसे आप कह सकते हैं सेरिब्रम, और हिंदी में इसे प्रमस्तिष्क कहते हैं, सेरिब्रम। और दूसरा वर्ड आता है जिसे अपन कहते हैं डायन सेफेलॉन, जिसे हम कहते हैं डायनसेफेलॉन, ये दूसरा नाम है, ठीक है। मध्य मस्तिष्क की अगर अपन बात करें तो इसमें ऑप्टिक लोब वगैरह आता है, इसमें पहले नंबर का वर्ड आएगा तो इसे अपन कहते हैं ऑप्टिक लोब। भाई साहब हिंदी हिंदी कुछ नहीं होता इसका, है ना, ऑप्टिक लोब देखने वेखने में यही लोग मदद करते हैं जनाब, ठीक है, ये ऑप्टिक लोब हो गया। और इसके बाद यहां पर जो आता है इसे अपन कहते हैं सेरिबेलम। सेरिबेलम इंग्लिश में तो यही कहते हैं, हिंदी में भी यही नाम है। दूसरा नाम आता है इसे अपन कहते हैं पॉन्स, ठीक है, पॉन्स एंड, और उसके बाद तीसरा वर्ड आता है जिसे अपन कहते हैं मेड्यूला। तो इसका नाम होता है मेड्यूला, इसका नाम होता है पोन्स, और यही आज की कहानी है। तो चलो एक एक करके पढ़ते हैं सभी के बारे में कि ब्रेन कहां पर कैसा कैसा होता है और क्या क्या चीजें पाई जाती है। देखो मैं एक आपको, आपको बात बताऊं, आप जब भी बनाइए उसको, ठीक है, तो ये पार्ट आपके पास में होना चाहिए। ये ब्रेन रूट डोर्सल गैंग्लियन है। ये यहाँ से लेकर यहाँ तक का पूरा भाग जो है ना, बड़ा सा जो भी भाग होता है यहाँ से लेकर यहाँ तक का, इसी को अपन कहते हैं सेरिब्रम। बाकी भाग आपको नहीं दिखाई देगा, पर ये सेरिब्रम है, ये मध्य मस्तिष्क है। इसे अपन कहते हैं भैया सेरिबेलम, इसका नाम होता है सेरिबेलम, इसका नाम होता है पोन्स, इसका नाम होता है मेड्यूला, ठीक है, और ये वाला भाग होता है आपका मध्य मस्तिष्क, ठीक है, और सेरिबेलम वगैरह वगैरह सारा कुछ होता ही होता है। तो आपके पास में है सेरिबेलम। ये डायग्राम बड़ा सिंपल वाला है, आप इसे यहाँ पर भी देखकर बना सकते हैं, आप चाहें तो इसे फोल्ड में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। तो आपके पास ये डायग्राम है, आप इसे भी अलग अलग तरीके से बना सकते हो, सारे बच्चे आप इसे कवर कर लेना, ठीक है। देखो भाई, पहली चीज तो ये इनके बाहर ना खोपड़ी है, कपाल है, खोपड़ी है, ये पहला पॉइंट हो गया। उसके बाद अंदर वाला भाग जो है वो प्रमस्तिष्क है, और इसके अलावा यहां पर जो भाग होता है ये पूरा भाग ये अग्र मस्तिष्क है, जिसे आप कहते हैं फोर ब्रेन, अग्र मस्तिष्क, ये पहला भाग है अग्र मस्तिष्क, ठीक है भाई। दूसरा भाग आता है ये मध्य मस्तिष्क है, जो खाली जगह मैंने आपको बताई वो तो मध्य मस्तिष्क है ही। नीचे की तरफ में आप देखेंगे तो ये है आपका अनुमस्तिष्क, जिसे हम कहते हैं सेरिबेलम, जिसे हम कहते हैं सेरिबेलम। उसके बाद मेडुला, उसके बाद पॉन्स, उसके बाद आपका ये दोनों पश्च मस्तिष्क बनाएंगे। हाइपोथैलेमस आपको दिख रहा है, पीयूष ग्रंथि आपको दिख रही है। सो डायग्राम में कोई बहुत बड़ी चीज नहीं है बेटा जी, हमारे पास तीन प्रकार का ब्रेन है, अग्र मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क, पश्च मस्तिष्क। सेरिबेलम को हम कह सकते हैं यहां पर अनुमस्तिष्क, यहां पर हम अनुमस्तिष्क कह सकते हैं सेरिबेलम पे, और इसे हम कहते हैं प्रमस्तिष्क, ठीक है। तो ये कहानियां भी होंगी जिनके बारे में हम धीरे-धीरे टुकड़े-टुकड़े में पढ़ के आगे पढ़ते चले जाएंगे और डिटेल फिर खर करते हैं इसका हम।
तो इस तरीके से हमारे ब्रेन के अलग-अलग पार्ट होते हैं और वो अलग-अलग पार्ट हमारे लिए अलग-अलग तरीके से काम करते रहते हैं, ठीक है। मतलब सबका अपना अपना एक स्पेशल काम है। इलेवंथ में हम इसे बहुत डिटेल में पढ़ते हैं यार कि कौन हमारे शरीर के सूंघने में मदद करता है, कौन हमें बैलेंसिंग में हेल्प करता है, कौन हमें, अ, क्या-क्या काम करवाता है, वो सारा कुछ हम बात करते हैं। लेकिन यहाँ पर ये जो पार्ट है वो हम जो बात करेंगे कि यार एग्जैक्टली सबके स्पेशल फंक्शन बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ना है, पर काम के बारे में समझना है। टेंथ इसीलिए होता है ताकि जब आप इलेवंथ में जाएं, बायोलॉजी पढ़ें, तो आप मतलब कोई भी सब्जेक्ट पढ़े तो उसका बेसिक आपको पता होना चाहिए यार कि नाम तो पता है, काम बहुत डिटेल में नहीं पता कोई बात नहीं, पर काम नाम तो पता है, इसीलिए आपको पढ़ाया जाता है। तो ये जैसे डायग्राम है तो ये मैंने आपको दो तीन ये भी बनवा दिया हल्का वाला, और ये थोड़ा सा डिटेल वाला है। मतलब देखो जैसे अभी इसमें ये कंफ्यूज हो रहा है तो ये असल में कुछ है नहीं, फोल्ड है अलग अलग तरीके के सेरिब्रम में जो पाए जाते हैं। बाद में ट्वेल्थ में इसमें आप इलेवंथ में पढ़ेंगे कि सल्सी गायराई होता है, इसका बहुत बड़ा काम होता है। फिर यहाँ पे तीन चार परत होती हैं, उनका नाम भी आप इलेवंथ में ही पढ़ेंगे, तो अभी उतना डिटेल ना करें। ये मध्य मस्तिष्क है, इसमें ये आपको देखने में या आपको आ, क्या बोलते हैं, मतलब ये बैलेंसिंग करने में ये सब हेल्प करता है। हाइपोथैलेमस है, पीयूष है, पश्च मस्तिष्क है, इन सब का अपना अपना काम है, फिर हम इनके बारे में बात करेंगे। तो चलिए, मतलब ncert ने बहुत आसान भाषा में समझाया है, हम उतना ही पढ़ते हैं क्योंकि हमें टेंथ के लिए उतना ही जरूरी है, इलेवंथ के लिए बहुत ज़्यादा डिटेल होता है, तो आप वहाँ पे पहुंचेंगे तो मैं आपका वहाँ पर बेसब्री से इंतजार करूंगा डिटेल पढ़ाने के लिए, ठीक है। चलिए तो आगे बात करते हैं भैया कि मस्तिष्क का मेन काम क्या है। तो मुख्य सोचने वाला भाग अग्र मस्तिष्क है। जब हम बात सोचने की कह रहे हैं, मतलब हमारे ब्रेन का मेन पार्ट जो सबसे ज्यादा दिमाग जहां लगाना है, समझ रहे हो ना, दिमाग, सोचना, समझना, इंफॉर्मेशन कलेक्ट करना, याददाश्त वगैरह वगैरह सारी चीज जो है ना अग्र मस्तिष्क में रहती है। यहां पर बहुत सारे इंपल्स आते हैं, बहुत सारी, मतलब कौन आएगा ब्रेन तक, कौन जाएगा, मतलब ये मैं यहाँ पे मार दिया, अब मुझे यहाँ पे किसी मारा था, ये बात ब्रेन तक कैसे गई होगी, न्यूरॉन्स के द्वारा, ठीक है। तो यहां से जो न्यूरॉन गया उसे संवेदी न्यूरॉन कहते हैं, और जो वहां से ऊपर आया उसे मोटर न्यूरॉन कह देते हैं, ठीक है। तो संवेदी आवेग सूचना प्राप्त करने के लिए अलग-अलग क्षेत्र होते हैं, और अलग-अलग क्षेत्र मतलब हर क्षेत्र अलग-अलग काम के लिए बटा होता है। जैसे आप इसे इलेवेंथ में, में भी पढ़ेंगे, ठीक है, कि जैसे मान लो अगर आपका पूरा ब्रेन इतना बड़ा है, मान लेते हैं ये वाला पार्ट ब्रेन का है, तो यहां पर हर जगह ऐसे ना पोर्शन बटे हुए होते हैं, ठीक है। इसका काम मान लीजिए है टेम्पोरल पार्ट, ये पार्ट सब बटे हुए होते हैं, सबके पास अपना अपना काम बटा हुआ रहता है। अगर हम अग्र मस्तिष्क के बारे में बात करें तो ये जनरली सुनने, सूंघने, देखने आदि के लिए विशिष्टीकृत है। मतलब आपका जितना भी सेंस वाला काम है, सुनना हुआ, सूंघना हुआ, देखना हुआ, ठीक है, और उनकी मेमोरीज भी बनाना। जस्ट लाइक कि अगर अभी कहीं आसपास जो है समोसा बन रहा होगा तो तुम्हें सुगंध आ जाएगा, ओहो समोसे बन रहे हैं, समझ रहे हो, वैसे ही। तो या फिर रसगुल्ला देखते समय, अच्छा अच्छा ये रसगुल्ला है, तुम्हें किसने बताया कि रसगुल्ला है, समझ रहे हो ना, तुम्हें किसने बताया कि रसगुल्ला है, वही चीज जो तुम्हारे ब्रेन में डाली गई है तुम उसको जानते हो। अगर तुम्हारे यहां उसे रसगुल्ला कहते हो तो तुम उसको रसगुल्ला ही कहते हो, समझ रहे हो ना, वही है। और किसी तुम्हारे यहाँ गुलाब जामुन कहेंगे तो गुलाब जामुन कहोगे। तो जो पॉइंट होता है कि ये सब मेमोरीज बेस्ड कहानियां हैं, सुन के बता सकते हैं, देख के बता सकते हैं। जैसे मेरी आवाज सुनते ही तुम्हें पता चल गया हाँ सर योगेश सर पढ़ा रहे हैं, तो आवाज का ये ब्रेन में बैठा हुआ है, ब्रेन में बैठ गया, अग्र मस्तिष्क का काम है, ठीक है। इसके साहचर्य क्षेत्र पृथक पृथक होते हैं, सब जगह अलग अलग होता है। इनके सिग्नल का आना, सिग्नल को ले जाना, उनके बीच में कोऑर्डिनेट करवाने वाला, मतलब उनके बीच में मध्यस्थता रखने वाला, सब भाग अलग अलग होते हैं। जहां इन संवेदी सूचनाओं से अन्य ग्राही प्राप्त सूचनाओं से पहले मस्तिष्क में एकत्रित सूचनाओं का अर्थ लगाया जाता है। अब ये हमारे ब्रेन का हेड ऑफिस है, समझ रहे हो ना, ये हमारे ब्रेन का हेड ऑफिस है। तो कोई भी सूचना जबरदस्ती ब्रेन तक नहीं पहुंचा दी जाती कि यार कुछ भी थोड़ा सा कुछ हुआ नहीं कि ब्रेन तक पहुंच जाए। तो ब्रेन से पहुंचने से पहले हमारा पूरा का पूरा जो न्यूरॉन्स है ना, वो सबसे पहले जाता है थैलेमस के पास में। थैलेमस जो भाग है ना हमारा, हाँ, क्या बोलते हैं, अग्र मस्तिष्क का दूसरा भाग हाइपोथैलेमस, वहां तक जाता है। थैलेमस तक गया, थैलेमस तक जाने के बाद उसे वो बताता है कि यार देखो सिग्नल भेजें कि नहीं भेजें, काम का सिग्नल है कि नहीं है, उसका कोई मतलब है या नहीं है। तो इनके बीच में एक साहचर्य क्षेत्र होता है, इनका एक मुंशी होता है जो इनको बताते रहता है काम का है कि नहीं भैया, उस सिग्नल का कोई मतलब मतलब है कि नहीं भैया, अगर मतलब है तब हम हेड ऑफिस में जाएंगे, नहीं तो जैसे पियोन नहीं भगा देता बाहर से ऑफिस के, वैसे ही भगा देगा सिग्नल को। तो ये होता है कि जहां पर हमें सूचनाओं का अर्थ लगाया जाता है। इसके बारे में भी हम बात करेंगे कि यार वो कौन सा क्षेत्र है जहां पर ये सब चीज होता है। पहले से मस्तिष्क में एकत्र सूचनाओं का अर्थ लगाया जाता है। हमारे पास ऐसे भी क्षेत्र है ब्रेन के पास में जो ये डिसाइड कर लेते हैं भैया कि उनका काम क्या था और वो क्यों आया है, ठीक है। इन सब पर आधारित एक निर्णय लिया जाता है। अनुक्रिया सूचनाएं प्रेरक क्षेत्र तक कैसे पहुंचाई जाए, ये ऐच्छिक पेशी की गति हमारी टांग की पेशी को नियंत्रित करती है। अब एक ये, ये कहानी आपको समझना है। जैसे मान लो मैंने यहां पर एक लाइटर जलाया, आग लगा दी, जस्ट एग्जांपल के लिए, ठीक है, ये किसी और ने लगा दी। अब यहाँ पे जलना शुरू हो गया, जलना शुरू हुआ तो हमारी त्वचा में गया, त्वचा के पास में न्यूरॉन्स हैं, न्यूरॉन्स ने ब्रेन तक सिग्नल लेकर गए। ब्रेन को बताया यार देखो यार वहां पे आग लगी, हाथ हटाओ नहीं तो जल जाओगे, ठीक है। अब ब्रेन उसे सुने समझेगा कि यार ये सच में जल रहा है, हटाना चाहिए कि नहीं करना, हटाना चाहिए, क्या करना चाहिए सोचो। तब तक ब्रेन यहां से वहां तक जाता है। फिर ब्रेन को पता चलता है नहीं नहीं नहीं, इज सीरियस सिग्नल, आग लग जाएगी यहां तो। फिर ब्रेन तुरंत हमारे हाथ को आदेश देता है। अब हाथ क्यों बात मानेगा, न्यूरॉन से न्यूरॉन तक आ गया, जाने की बात समझ में आ गई, आने की बात समझ में आ गई, लेकिन उस न्यूरॉन की बात हमारा हाथ क्यों मानेगा, हाथ तो अलग अंग है, ब्रेन में तो है नहीं। तो हमारे पास हमारे ब्रेन को सुनने के लिए, समझने के लिए पेशियां हैं। न्यूरॉन्स और पेशियों के बीच में जंक्शन होता है, neural muscular junction, neuromuscular junction जिसे हम कहते हैं। सो न्यूरॉन्स फिर पेशियों को आदेश देते हैं कि जनाब हिलो। तो पेशियां जब हिलती हैं तो उनके सपोर्ट के लिए हड्डियां हैं, तो जब पेशी हिलती हैं तो उनके सपोर्ट में हड्डियों को हिला दिया जाता है। तो असल में ये जो पूरा कथकली कर रहा हूं ना, मूवमेंट कर रहा हूं, ये असल में मेरा ब्रेन कह रहा है कि बच्चों को ऐसा करके दिखाओ, तो ब्रेन ने एक सिग्नल भेजा है मेरे हाथ को कि चलो ऐसे हिलो, हिल गया मैं। उसके बाद अब ये हिलने के लिए क्या मदद करती है, तो यहां पर होती है पेशियां। ये पेशियां नहीं, इसके अंदर एक रेडिश रेडिश पेशियां होती हैं, जो शायद नाइन्थ में आपने पढ़ा है, पर नहीं पढ़ा होगा तो आगे पढ़ा दूंगा, पर पेशियां होती हैं। असल में मूवमेंट पेशियां ही करती हैं। तो पेशियां तीन टाइप की होती हैं, एक ऐच्छिक, एक अनैच्छिक और एक हृदय के। हृदय में पाया जाए, वो किसी की बात नहीं सुनती है। एक तुम्हारा पेट, वो भी तुम्हारी बात नहीं सुनेगा, अनैच्छिक पेशी है। लेकिन ये हाथ, पैर, नाक, कान, मुंह, ये सब जो है ना, ये सब ऐच्छिक पेशियां होती हैं, तो ये तुम्हारी बात सुनती हैं, ये ब्रेन से चलते हैं। समझ गए बात को? तो हमारी जो जितनी भी क्रियाएं हैं, जैसे ऐच्छिक पेशियों के द्वारा नियंत्रित होती है, जैसे हाथ, पैर, जितना भी भाग है, मुंह, जीभ, हाँ, सब नियंत्रित होता है। कुछ प्रकृति में संवेदन देखने और सुनने में अधिक जटिल है, जैसे हमें कैसे पता चलता है कि हम पर्याप्त भोजन खा चुके हैं। अब ये वाला पार्ट आप बोलोगे तो ये अनैच्छिक पेशी है। ये अनैच्छिक पेशियों में इसमें क्या होता है, जैसे हम पेट हमारा भर जाता है ना, तो ये स्ट्रेच करते हैं। अब ये वाला भाग तो समझ में आ गया कि यार ये लोग जो है ना हमारा कंट्रोल करते हैं, इनका भाग समझ में आ गया, ये ऐच्छिक है। पर हमारा पेट, पेट जो है अनैच्छिक पेशियों के द्वारा होता है। जब पेट भर जाता है तो स्ट्रेच फैलता है, अब फैलता है तो वो ब्रेन तक चला जाता है सिग्नल। उन लोग वहां पे ना एक अपना अलग खबरी बैठा के रखे हुए कि खाली पेट जब रहेगा, कुछ नहीं रहेगा तो ब्रेन बिल्कुल पार्टिसिपेट नहीं करता। जैसे हमारे हृदय को चलना नहीं सिखा रहा है ब्रेन, वो अपने आप चले जा रहा है, चले जा रहा है, चले जा रहा है, पेट अपने आप काम किए जा रहा है, किए जा रहा है, किए जा रहा है। अनैच्छिक पेशियां हैं ये। लेकिन जब इन्हें जरूरत पड़ती है, जैसे मान लो अचानक से पेट खाली हो गया, तो वहां के रिसेप्टर्स, रिसेप्टर्स मतलब वहां पे बैठे हुए ग्राही होते हैं, ग्राही ये पता लगाने के लिए होते हैं, अच्छा खाली हो गया पेट, अच्छा भर गया पेट, अच्छा ज्यादा तेज हृदय चल रहा है, अच्छा धीरे धीरे हृदय चल रहा है, वो सिग्नल बना बना के ब्रेन को भेज देते हैं। वो सिग्नल बना के ब्रेन को भेज देते हैं कि जनाब यहां तो पेट भर गया है। तो जैसे ही पेट भरा हुआ होता है हमारा पेट फैलता है, और उसे कहते हैं स्ट्रेच रिसेप्टर्स, मतलब जो फ्लेक्सिबल फैलने वाले ग्राही होते हैं। जैसे ही फैलना शुरू होता है, ओ मालिक, पेट को बोलता है, पेट वाला का ग्राही बोलता है ब्रेन को, ओ भाई साहब पेट भर गया है, इसको बोलो कम खाए नहीं तो फट जाएगा, समझे? तो तुरंत पेट भरा हुआ लगने लग जाता है। ये, ये कॉन्सेप्ट है। उसी तरह मतलब समझ रहे हो ना बात को, ये ऐसा है। तो हमारा शरीर दो तरीके से नियंत्रित करता है, ब्रेन से ही कंट्रोल है, पर एकदम एक डायरेक्टली कंट्रोल है, जैसे हाथ तुरंत कंट्रोल है मेरे हाथ का, तो ये ऐच्छिक कंट्रोल है। दूसरा पेट वाला, वो मेरा डायरेक्टली कंट्रोल नहीं है दिमाग से, तो वो इनडायरेक्टली कंट्रोल होता है अनैच्छिक पेशियों में, हृदय में, इधर होता है। हमारा पेट पूरा भरता है, ये भूख से संबंधित केंद्र है जो अग्र मस्तिष्क में एक अलग भाग है, हमारे, अ, ब्रेन का एक भाग है, मतलब अग्र मस्तिष्क का, वो ये पूरा काम करवाता है और वो डिसाइड देखता रहता है कि यार पेट भर गया है, और वो अनैच्छिक पेशियों के द्वारा कंट्रोल होता है। फिर एक पॉइंट आता है प्रतिवर्त। प्रतिवर्त का मतलब होता है रिफ्लेक्स एक्शन। ये एक अलग चीज है।
रिफ्लेक्स एक्शन मतलब हर चीज के लिए ब्रेन तक जाने की कई बार जरूरत पड़ती भी नहीं। कभी-कभी हमारा जो प्रतिवर्त है वो आ, देखो यार, पूरे शरीर की सिग्नल है हमारे शरीर में, ऐसा समझ लो यहाँ पर, ठीक है। पूरे शरीर का सिग्नल कैसे काम करता है, ये जस्ट लाइक ये लाइक our brain, ठीक है। ब्रेन जो है यहाँ पर प-, मस्तिष्क वगैरह, इसके बाद हमारे पास में ये होती है मेरुरज्जु। मेरुरज्जु मतलब समझते हो, रीढ़ की हड्डी जो है उसके अंदर भी न्यूरॉन्स होते हैं, ये सबसे मेन पार्ट है। ये क्या करता है, यहीं से पूरे ऐसा करके ग्यारह बारह इनके पास मतलब पेयर होती हैं, यहीं से पूरा न्यूरॉन्स ऐसा बटा हुआ होता है, ठीक है। तो न्यूरॉन्स ऐसा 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 बटा होता है। इनका काम होता है कि मान लो ये संवेदी अंग है, हाथ है मान लो हमारा, तो ये सिग्नल को पहले यहां तक पहुंचाएगा और उसके बाद फिर वो ब्रेन तक पहुंचता है, ठीक है। ये ब्रेन तक पहुंचता है ऐसा, ये इनका काम होता है। यहां से भी ऐसे सिग्नल आएगा और ब्रेन तक जाएगा और ब्रेन तक लेके जाने का काम रहता है। प्रतिवर्त का मतलब ये होता है कि कभी-कभी कुछ रिएक्शंस यहां पे मान लो जैसे जस्ट लाइक मैंने आग लगा दी, ठीक है। अब आग लगाने के लिए ब्रेन तक जाने के लिए सिग्नल और वहां से आने के लिए हमारे पास टाइम नहीं, जस्ट पॉइंट ऑफ व्यू के साथ समझा जाए, ठीक है। तो ये क्या करता है, इतना वक्त हमारे पास है नहीं रिएक्शन करेंगे। जैसे मान लो मैंने तुम्हें बॉल फेंका और तुम्हारा दिमाग कभी बॉल पकड़े ही नहीं हो, कैच किए ही नहीं हो, क्रिकेट खेला ही नहीं है, तो तुमसे कैच नहीं पकड़ा जाएगा क्योंकि तुम्हारा प्रतिवर्त क्रिया जो है ना वो कमजोर है। पर जो डेली डेली खेलते हैं ना उनकी आदत पड़ जाती है कि मैच आएगा तो ऐसे कैच पकड़ना है, तो उनका प्रतिवर्त क्रिया रिफ्लेक्स एक्शन बहुत मजबूत हो जाता है, ठीक है। जैसे वो, वो क्या नाम है उसका, आ, अरे कौन था वो, बाहुबली, बाहुबली को मारोगे ना तो बाहुबली वो बाहुबली नहीं सॉरी बाजीराव पेशवा, उसको ऐसा मारते हैं ना तीर, तो तीर यहाँ पे आने के बाद ऐसा रोक लेता है, है ना, क्यों? क्योंकि उसकी हैबिट बन चुकी होती है। पर हमको मारेंगे तो आर पार चला जाएगा। <laughs> तो वही कहानी इनके साथ भी है। तो प्रतिवर्त का असल में मतलब होता है कि कभी-कभी हमारा ब्रेन डायरेक्टली हर चीज को कंट्रोल नहीं कर रहा होता, कभी-कभी हमारा कंट्रोल ना, अब देखो जैसे मैं तुम्हें बता रहा हूं कि तुम्हें डेली एक चीज पूछनी पड़ रही है पापा से कि पापा सब्जी कितने रुपए, मतलब मान लो जस्ट लाइक तुम्हारे किराने की दुकान है, ठीक है, किराने की दुकान है तो किराने की दुकान पे तुम्हारा दस रुपए की एक साबुन मिल रही है, ठीक है। तुमने एक दिन पापा, पापा साबुन कितने की है, दूसरे दिन पूछा पापा साबुन कितने की है, चौथे दिन पूछा पापा साबुन कितने की है, पापा बोले दस रुपए की, पांचवें दिन तुम बिना पापा से पूछे ही दस हजार दस रुपए की साबुन है, दे दो करके। वैसे ही कहानी इसके साथ भी है कि ब्रेन से पूछे कि भैया यहाँ पे आग लगी है, आ, क्या करें, भैया आग लगी है क्या करें, भैया आग लगी है क्या करें, पूछता रहा बार बार, फिर आग लगी, बोला यार आग ही लगना हटाना ही तो है हाथ, या तो आग बुझा देनी है, तो ये तुरंत सिग्नल यहीं से आ जाते हैं, उसी को कहते हैं प्रतिवर्त क्रिया। सो प्रतिवर्त क्रिया का मतलब होता है कि भैया जहां पर हमारे शरीर में रिफ्लेक्स एक्शन, ब्रेन काम ना करे, बिना कुछ सोचे ही अपने आप कुछ चीज रिएक्शन हो जाए जो उतना ब्रेन से कर, जैसे लाइक मैं अभी तुम्हें बताऊं कि यार सुबह सुबह बेहतरीन एक इडली बनी है, मतलब जो भी तुम्हें पसंद हो, मान लो मालपुआ खाते हो, कुछ भी खाते होगे, लिट्टी चोखा खाते होगे, जो भी खाते होगे, अगर मैं उसकी कहानी बताने से मुंह में पानी आना शुरू हो जाएगा, है ना। तो वो जो मुंह में पानी आ रहा है ना, वो ब्रेन नहीं भेज रहा है, वो रिफ्लेक्स एक्शन है, अपने आप आ जाता है।
ठीक है, तो यही कहानी है। प्रतिवर्ती क्रिया है होती है कि जब भी हम खाद्य पदार्थ को देखते हैं, हम पसंद करते हैं, अनायास ही हमारे मुंह में पानी आ जाता है, ये एक रिफ्लेक्स एक्शन है। ठीक है, हृदय स्पंदन के बारे में सोचे तब भी यही होगा, अपने आप ऐसा चलता रहता है। वास्तव में इनके बारे में सोचकर आसानी से हम क्रियाओं पर नियंत्रण नहीं कर सकते, इन क्रियाओं पर हमारा नियंत्रण बिल्कुल भी नहीं है। क्या हमें सांस लेने के लिए, भोजन पचाने के लिए सोचना याद करना पड़ता है? ब्रेन हमारा कंट्रोल नहीं करता, ये अपने आप कंट्रोल होते हैं, अनैच्छिक प्रक्रिया है। भोजन पूछता है क्या कि पनीर खाए हैं बाबू पचा लें? पूछता है क्या? नहीं पूछता है। बाबूजी कल जो है आप जो रोटी ज्यादा खा लिए थे पचाएं? नहीं पूछता है, पचा देता है। हृदय तुम्हारा पूछता है कि धड़के कि नहीं धड़के? नहीं पूछता है, धड़क जाता है। तो इसलिए ये अनैच्छिक प्रक्रिया है। तो अतः सामान्य प्रतिवर्ती क्रिया जैसे पुतली के आकार में, अच्छा ये तो अनैच्छिक हो गया। दूसरा, अब तुम्हारी आंखों में ऐसा लाइट मारेंगे तो अचानक से लाइट मारेंगे ना तो तुम्हारी पुतलियां फैलने और सिकुड़ने से पहले सोचेंगे नहीं, समझे, वो अपने आप हो जाती हैं। तो ये प्रतिवर्ती क्रिया है। ठीक है, तो पुतली के आकार में परिवर्तन, पुतली जान गए ना, मतलब पुतला नहीं है भाई, आंख के अंदर ये जो ब्लैक ब्लैक पार्ट दिखाई दे ना, इसको पुतली कहते हैं, आइरिस। कोई सोची क्रिया जैसे कुर्सी खिसकाने खिसकाने के मध्य एक और पेशी गति का सेट है जिस पर हमारे सोचने का कोई नियंत्रण नहीं है, जहां पे हमारा नियंत्रण नहीं है। कोई सोची क्रिया जैसे कुर्सी खिस-, खिसकाने के मध्य, ये क्या रिएक्शन है, और पेशी गति का सेट है जिस पर हमारे सोचने का कोई नियंत्रण नहीं। इन अनैच्छिक प्रक्रियाओं को कंट्रोल होता है, या अनैच्छिक प्रक्रियाएं, पर फिर भी इनका इनडायरेक्टली कंट्रोल हमारा ब्रेन करता है, इनडायरेक्टली कंट्रोल हमारा ब्रेन करता है, तो ये करता ही है। अनैच्छिक क्रियाएं जैसे रक्तदाब, ब्लड का बनना, लार आना, वमन, वोमिटिंग, ये भी हमारे कंट्रोल में नहीं है, ये पश्च मस्तिष्क से कंट्रोल होते हैं। पश्च मस्तिष्क मतलब आपका हाइंड ब्रेन से कंट्रोल होते हैं, स्थित मेडुला द्वारा नियंत्रित होती है। तो आज के बाद याद रखना, आपका ब्लड प्रेशर, ठीक है, आपका जो है लार का आना, डाइजेशन वाला पार्ट, और तीसरा आपका वोमिटिंग, वो मेडुला तो कंट्रोल करता है। कौन कंट्रोल करता है? मेडुला कंट्रोल करता है। समझना है बात को, बढ़िया। तो मतलब डायरेक्टली इनडायरेक्टली आप ऐसा याद रख सकते हो यार कि पूरी बॉडी ना, कुछ लोग हैं जो ऐच्छिक पेशियां हैं, डायरेक्टली कंट्रोल है, है ना, इसे तो इलेवेंथ में अच्छे से और पढ़ाया जाता है, पर दो इनडायरेक्टली कंट्रोल भी है। अब सवाल आता है यार ब्रेन तो बड़ा कोमल सा है, ये न्यूरॉन्स न्यूरॉन्स बहुत छोटे छोटे से फील हो रहे हैं, इतने न्यूरॉन्स जो हैं भाई साहब ये कंट्रोल कैसे होते हैं, नियंत्रण कैसे होते हैं इनका, इनको हम सुरक्षा कैसे देते हैं? तो बहुत छोटी सी बात है, ब्रेन के ऊपर तो ये तो पूरी खोपड़ी है, स्कल जिसे अपन कहते हैं, उसके अंदर भी ड्यूरामेटर पायामेटर ऐसे करके तीन चार लेयर होती है, उससे अपन मेनिंजेस कहते हैं उसको, उससे कंट्रोल होता है। तो ये तो कंट्रोल है। दूसरा न्यूरॉन्स जो है हमारी मेरुरज्जु में होती है, तो ये मेरुरज्जु स्पाइनल कॉर्ड इतनी हड्डी है, हड्डी के अंदर की जो जगह है ना वहां पर न्यूरॉन्स होते हैं, तो ये हड्डियों से कंट्रोल हो गया। ऐसे ही सुरक्षा मिलती है इनको। तो मस्तिष्क भी अलग-अलग आवश्यक अंग है जिन्हें रक्षा होती रहती है। जैसे मस्तिष्क एक हड्डियों के बॉक्स में विस्तृत है तो उसका कंट्रोल वहां पर हो गया, ठीक है।
गुब्बारा, गुब्बारे के रूप में मस्तिष्क में अंदर बढ़िया बनता है जो उनको बचा के रखता है, है ना। नीचे अगर बात लेके जाएंगे तो कशेरुकदंड रीढ़ की हड्डी है, ये भी कंट्रोल करते रहती है, ये भी कंट्रोल करवा देती है। ठीक है भाई, आगे बात करते हैं तंत्रिका ऊतक कैसे क्रिया करता है। अब ये जो तंत्रिका है, हमारा न्यूरॉन्स है, वो काम कैसे करता है। तो न्यूरॉन्स के काम करने का तरीका ना ट्वेल्थ में बहुत डिटेल में इलेवंथ में पढ़ाया जाएगा, पर मैं आपको हल्का बताता हूँ कि जस्ट लाइक हमने यहाँ पे टच किया, टच किया तो ये ब्रेन तक गया, ब्रेन से वापस आता है। तो इनके बीच में ना कुछ आ, क्या बोलना चाहिए, दो काम होते हैं। आ, देखो यार, केमिस्ट्री में या फिजिक्स में आपने पढ़ा होगा कि जैसे एक तार है, वायर है, वायर में इलेक्ट्रिकल इंपल्स बनते हैं, सुना होगा आप लोगों ने ये बात, मतलब कि इलेक्ट्रिकल इंपल्स का मतलब यार धन आयन ऋण आयन का परिवर्तन होता है और विभव बन जाता है। वैसे ही न्यूरॉन्स पर भी विभव बनते हैं और वही विभव ही ब्रेन तक पहुंचते हैं और हमारा ब्रेन भी विभव की भाषा को ही समझता है। विभव की भाषा जब हमारा ब्रेन समझता है तो वहां तक सिग्नल जाते हैं और उसके बाद सिग्नल आते हैं। ये कार्यक्रम ऐसा ही चलता रहता है। तो अगर हम तंत्रिका ऊतक की क्रिया की बात करें तो यार सूचना एकत्र करता है, शरीर को भेजता है, सूचनाओं को संसाधित भी करता है कि यार क्या करना है, और फिर सूचनाओं के आधार पर निर्णय लेता है और पेशियों को बोलता है कि पेशियों तुम काम करो। ठीक है, पेशियों के द्वारा काम करवाता है और पेशियों से काम करवाने के बाद याद रखना वो तंत्रिका नियंत्रण हो जाता है। पेशियों से कहता है कि यार तुम पेशियां काम करो, तो फिर वो पेशियों को आदेश दिया, पेशियां पूरे शरीर को आदेश देंगी और पेशियां कंट्रोल कर लेती हैं। यही कहानी है पूरी बॉडी का। तो आपका ब्रेन जो है वो डायरेक्टली काम करे ना करे, लेकिन करवा जरूर रहा है। ब्रेन तक सारा सिग्नल न्यूरॉन्स लेकर जाते हैं और बाकी काम पेशियों के थ्रू वो मूवमेंट वूवमेंट करवाता रहता है। ये तंत्रिका ऊतक की क्रिया का काम है। अब जैसे दो चार क्वेश्चन मैं आपसे बोलूं कि क्या प्रतिवर्ती क्रिया और टहलने के बीच में क्या अंतर है। जैसे प्रतिवर्ती क्रिया है, लार आना, अनायास ही आना, पर टहल जब रहे हो तो तुम्हारा ब्रेन कंट्रोल कर रहा है कि पैर कहां पे जाना चाहिए, पैर ऐसे इधर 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 ऐसे ऐसे ना हो जाए, समझे? तो पूरा कंट्रोल होना चाहिए टहलने का। नहीं पता चल रहा मतलब अगर दिमाग नहीं है तो तुम इधर पैर रखोगे, दूसरा पैर इधर, और तुम ऐसा करके गिर जाओगे तो दिक्कत हो जाएगी। इसलिए भाई ध्यान रखना है कि टहलना मतलब कंट्रोल्ड रिएक्शन है, ब्रेन से कंट्रोल हो रहा है वो, है ना, ब्रेन ने उसे कंट्रोल करके रखा हुआ है। पर अगर तुम प्रतिवर्ती क्रिया के बारे में बात करो, लार करना, लार आना तो यार तुम्हारा लालच है, ऐसी कंट्रोल हो जाता है वो, है ना। दो तंत्रिका सूचनाओं के बीच अंतर सिनेप्स में क्या होता है, न्यूरॉन्स होते हैं वहां पर। जैसे मान लो ये एक, एक ये आया है ना, और इनके बीच में क्या होता है, तो इनके बीच में खाली जगह होती है जहां पर केमिकल्स भरे होते हैं, है ना, केमिकल्स भरे होते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया वगैरह होगा, और वहां से फिर आ, आ, सिग्नल जो है दूसरे वाले में चला जाता है। तीसरा क्वेश्चन, मस्तिष्क का कौन सा भाग शरीर की स्थिति संतुलन का अनुरक्षण करता है? शरीर की स्थिति और संतुलन के लिए याद रखना हमारा ब्रेन का मेन पार्ट वैसे तो हमारे लिए ये काम जो है ना हाइपोथैलेमस करता है, जो कंट्रोल करके रखता है। थोड़ा सा कान का ना एक भाग ऊपर में भी होता है, वो भी नियंत्रण करने में हमारा हेल्प करता है, ठीक है। तो हाइपोथैलेमस इसके लिए ज्यादा बेहतरीन भाग है, सॉरी Cerebellum, cerebellum sorry cerebellum control करने का काम करता है, हमारी स्थिति को, संतुलन को बनाए रखता है। सेरिबेलम पश्चिम मस्तिष्क का भाग है, सेरिबेलम कंट्रोल करता है। अगरबत्ती का गंध का पता कैसे लगाते हैं? अगेन वही संवेदी न्यूरॉन्स के द्वारा सिग्नल जाता है और हमें पता चलता है। प्रतिवर्ती क्रिया में मस्तिष्क की क्या भूमिका होती है? प्रतिवर्ती क्रिया में मस्तिष्क की भूमिका सिर्फ Coordination करवाने की होती है, सूचनाओं को एकत्रित करने की होती है, पर मेजर काम जो है ना वो मेरुरज्जु के द्वारा ही हो जाता है। इसके बाद अगर अपन पादपों में जाएं कि प्लांट कैसे Coordination करते होंगे, तो प्लांट का Coordination का तरीका एकदम अलग है। प्लांट में न्यूरॉन्स नहीं होते, संवेदनाएं किसी किसी में होती है, जैसे छुई का पौधा है उसमें थोड़ा बहुत दिखाई देगा आपको, बाकी पौधों में आपको ये नहीं दिखाई देगा। तो वो कौन सा आ, संवेदना हो गया? Touch receptors. Touch मतलब उसे छुआ और उसके अंदर कुछ केमिकल चेंज हुए और छुई में सिकुड़ गई। पर सभी पौधों में ऐसा नहीं होता कि वो छूते ही ऐसा सिकुड़ जाए। तो पौधों के अंदर संवेदनाएं ना दो तरीके से है, एक वृद्धि वाली और एक काम वाली। पौधे यार कैसा संवेदना होती है कि प्रकाश को देख लिए, प्रकाश की तरफ ऊपर बढ़ते चले जाते हैं, उसे प्रकाशानुवर्तन कहते हैं, और एक पानी की तरफ उनकी जड़ भागती जाती है, वो हो गया उसका रसानुवर्तन या फिर गुरुत्वानुवर्तन जो भी कहते हैं, वो मूवमेंट हो गया। तो पौधों के पास में हमेशा एकदम सिंपल है, लेकिन पादपों में तंत्रिका तंत्र नहीं होता, ना इनके पास पेशियां हैं, ना ये उतनी बड़ा काम करते हैं। लेकिन जैसे हम छुई की पत्तियों को छूते हैं वो मुड़ना प्रारंभ कर जाती हैं, नीचे झुकने लग जाती हैं, तो ये थोड़ा बहुत आता है। जैसे एक बीज अंकुरण होता है तो उसको कौन बताता है कि यार तू ना वो आधा ऊपर जा और आधा नीचे जा। तो जब वो जड़ नीचे की तरफ में जाती है तो जड़ को आकर्षण है, जड़ को एक क्रिया दी गई है कि यार तुम उधर ही जाना, तो उसे गुरुत्वानुवर्तन कहते हैं, गुरुत्वाकर्षण है ना, गुरुत्वानुवर्तन, गुरुत्व की तरफ बढ़ना। और जो उसका ऊपर का प्ररोह वाला भाग होता है वो हमेशा प्ररोह प्रकाश को देख देख के भागता है। तो जड़ नीचे की ओर जाती है, तना ऊपर की जाती है, ये क्या होता है? अगेन वही बात है, ये कंट्रोल ही है। तो छुई मुई की पत्तियां जो होती है बहुत तेजी से करती हैं, इस गति से वृद्धि का कोई संबंध नहीं है। लेकिन अगर कोई नवोद्भिद है, नया नया पौधा लग रहा है, तो इसकी वृद्धि जो है बहुत स्पेशल होता है, ठीक है। किसी प्रकार रोक दिया जाए तब यह कोई गति प्रदर्शित नहीं करेगा। अतः दो प्रकार की गतियां करता है, एक वृद्धि वाला, दूसरा वृद्धि से मुक्त। एक वृद्धि और एक वृद्धि से मुक्त। एक वृद्धि मतलब कहने का मतलब यार तना बढ़ रहा है, जड़ बढ़ रही है, ये एक वाला पार्ट है। दूसरा वृद्धि से मुक्त का मतलब होता है कि यार जैसे पत्तियों का बढ़ना, बाकी काम जो है वृद्धियों से मुक्त होता है। अब अगर हम समझें कि किसी पौधे को बीच में छुआ जाए तो वहां गति होती है, तो वहां से स्पर्श वाला बिंदु और गति वाला बिंदु दोनों भिन्न भिन्न होता है। कहने का मतलब मैंने छुई मुई के दूसरे कोने पे टच किया था, लेकिन उसके दूसरे कोने तक की पत्तियां सिकुड़ गई। तो आखिर बताओ कि मैंने टच तो यहां पर किया था, वहां तक वो बात सिग्नल पहुंचा कैसे? मैंने तो यहां टच किया था, यहां की पत्ती क्यों सिकुड़ रही है? तो ये भी प्रश्न वाला है। आता है इनके बीच में कोई ना कोई तो है जो सूचना को ले जा रहा है, कोई ना कोई तो है जो कुछ केमिकल काम करवा रहा है और वहां तक बात पहुंचा दिया कि कोई किसी ने तुम्हें छुआ है, समझे?
तो इनके बीच में एक कोशिका से दूसरी कोशिका तक संचारित करने के लिए वैद्युत रसायन साधन का उपयोग भी करते हैं, लेकिन बहुत कम, बहुत कम। सिर्फ छुई मुई के पास ही ये है, लगभग एक आध दो पौधों के पास और है, ज्यादा लोगों के पास में नहीं है। तो हमेशा कहानी यही बनती है कि ये लोग ये करते तो हैं अच्छा, लेकिन इनके वैद्युत रसायन का मतलब मैंने समझाया ना, इंपल्स जैसे मनुष्यों में होता है वैसे इनके पास भी होता है। इंपल्स बनाते हैं और वो वैद्युत विभव ब्रेन तक पहुंचता है और ब्रेन से फिर सिग्नल को बाकी जगह लाता है। ये बात बिल्कुल ध्यान पे रखना कि जैसे हमारे शरीर में क्या होता है, मान लो जैसे ये न्यूरॉन है, अब ये न्यूरॉन है हमारे पास में, तो ये विभव बनाया। अब विभव का मतलब क्या होता है, लाइक यहाँ पे पॉजिटिव आयन हो गया, यहाँ पे नेगेटिव आयन, तो नेगेटिव का मतलब इलेक्ट्रॉन। अब ये इलेक्ट्रॉन यहाँ पर आएगा, ये नेगेटिव हो जाएगा, ये पॉजिटिव हो जाएगा। अब ये पॉजिटिव हो गया, इसके बाजू वाला नेगेटिव है, फिर इसका इलेक्ट्रॉन यहाँ से यहाँ आ गया तो ये फिर नेगेटिव हो गया, और ये हो गया इधर आ गया तो ये पॉजिटिव हो गया। ऐसे करते करते आगे सिग्नल बढ़ता चला जाता है, इसी को विभव कहते हैं। ये फिर इलेवेंथ में बहुत अच्छा समझ में आता है, ये फिर हम समझाएंगे उसमें, ठीक है। तो इनके पास में भी केमिकल्स होते हैं, इनके पास भी न्यूरॉन्स इंपल्स होता है जिसके थ्रू ये जाते हैं, पर इनके पास कोई विशेष अंग नहीं पाया जाता, कोई विशिष्टीकृत ऊतक नहीं होते। अतः जंतुओं की तरह ये भी अपनी आकृति को बदल तो लेते हैं, पर इनके पास कोई विशेष प्रोटीन, विशेष न्यूरॉन्स, विशेष संरचनाएं नहीं पाई जाती हैं। वो जल की मात्रा में अपनी परिवर्तन करके आकृति बना, बदल लेते हैं। पौधे मतलब जैसे, अ, मुरझा जा रहा है, इसका मतलब उसमें पानी की मात्रा कम हो गई। पौधा अगर फूल गया है मतलब पौधे की म-, में पानी की मात्रा बढ़ गई है। तो इनके पास फूलने सिकुड़ने के लिए पानी का मेन रीजन रहता है। पौधे ऐसे ही अपने आप को बदलते रहते हैं, ठीक है भाई। अब पौधा आता है कि क्या वृद्धि के कारण भी गति होती है उनमें, पौधों में? हाँ जी बिल्कुल। एक जड़ जो है नीचे की तरफ ही वृद्धि कर रहा है, वही उसकी गति है। तना जो है ऊपर की तरफ वृद्धि कर रहा है, वही उसकी गति है। तो यही पार्ट है यहाँ पर, <coughs> है ना। प्रकाश के लिए संवेदनशीलता, जड़, अ, जल के लिए संवेदनशीलता, इसी तरीके से होता है। जब ये किसी आधार के संपर्क में आते हैं, प्रतान का वह भाग जो वस्तु के संपर्क में है उतनी तीव्रता से वृद्धि नहीं करता जितना प्रतान का वह भाग जो दूसरे वस्तु से दूर रहता है, इस प्रकार से होता है। मतलब अगर मटर का पौधा है, अगर आप दूसरे पौधे पे, अगर आप इसे बाड़े पे, वो क्या बोलते हैं उसको, एक लकड़ी वकड़ी लगा देना, तो पौधा बहुत तेजी से ग्रो करेगा, समझ रहे हैं, बहुत तेजी से ग्रो करता है। तो ये बात याद रखना, ठीक है। जो प्रकाश के लिए, स्पर्श के लिए संवेदनशील, जब ये किसी आधार के संपर्क, आधार मतलब समझ रहे हो ना, जमीन पे, जमीन पे हैं तो उतना ज्यादा तेजी से वृद्धि नहीं करेंगे, पर अगर वो लंबाई से हवा में कर दो उसको ना, तो बहुत तेजी से ग्रो करते जाते हैं। इसी तरह से जिस प्रकाश का वह भाग वस्तु से दूर है, इस कारण प्रस्थान वस्तु को चारों ओर से जकड़ लेता है और आमतौर पर पादप धीरे से एक निश्चित दिशा में गति करके उद्दीपन के प्रति अनुक्रिया करते हैं, क्योंकि यह वृद्धि दिशिक है। ऐसा लगता है कि पादप गति कर रहा है और इस प्रकार की गति को एक उदाहरण की सहायता से हम समझते हैं, जिसे हम कहते हैं प्रकाशानुवर्तन।
तो कोई भी पौधा, मटर हुआ, कोई भी पौधा हुआ, अगर जमीन पर रहता देखना बहुत तेजी से वृद्धि नहीं करता, पर जब हम उसे हवा की तरफ में किसी के साथ जोड़ देते हैं तो वो वृद्धि करने लग जाता है। तो पौधा हमेशा प्रकाश की दिशा में प्रतान की वृद्धि करता है। जैसे अगर हम कहें तो इनको प्रेरणा या तो प्रकाश से मिलती है या तो गुरुत्व से। अगर जड़ है तो गुरुत्वाकर्षण से मिलेगा और अगर तना है तो प्रकाश से उसे आकर्षण मिलता है और उन दिशा में वो लोग गति करते रहते हैं। ठीक है, इन दो प्रकार की गतियों में जो भी होता है, जैसे प्रकाशानुवर्तन गतियों में प्ररोह प्रकाश की ओर मुड़कर क्रिया करता है और जबकि जड़ जो है अन दूसरे तरफ मुड़ की गति करता है जो नीचे की तरफ में जाता है। अब सवाल आता है कि इन दोनों चीजों को, जड़ को नीचे की तरफ, पादप को ऊपर तरफ ले जाने में कौन मदद करता है? ठीक है, तो ये होता कैसे? ये भी केमिकल्स के थ्रू ही होता है, रसायन ही इसे परिवर्तित करवाते हैं, उन्हीं के थ्रू ये होगा। ठीक है, पादप भी गति करते हैं, जैसे मान लो पादप की जड़ सदैव नीचे की ओर वृद्धि करेगी, है ना, प्ररोह हमेशा ऊपर की तरफ ही वृद्धि करती है, इसमें कोई समय नहीं है, है ना। जैसे प्ररोह है ऊपरीगामी और अधोगामी, ऊपरीगामी मतलब ऊपर जाना, अधोगामी मतलब नीचे जाना, ये गति करते रहते हैं। ये निसंदेह गुरुत्वानुवर्तन है और प्रकाशानुवर्तन है। अर्थात जल और पानी और रसायन का अर्थ जो है यहाँ पर इस तरह से, आपने पौधा देखा होगा, अगर खिड़की इस तरफ होगी, ज्यादा प्रकाश इधर से आ रहा है तो ये इधर की तरफ ही ज्यादा जाने की कोशिश करेगा। अगर आप पौधे को ऐसा, अ, तिरछा भी कर दो तब भी कुछ दिन के बाद ये ऊपर ही तरफ जाएगा और ये नीचे की तरफ ही जाएगा। तो गुरुत्वानुवर्तन के साइड में जाती है जड़ और ये जाती है इधर, समझ रहे हो ना, तिरछा कर देने से बदल नहीं जाता है, तो हमेशा उसी दिशा में जाता है। ये बात बहुत इंपॉर्टेंट होती है। रासायनिक पदार्थ हो तो जलानुवर्तन और रसायनुवर्तन का क्या अर्थ है? जलानुवर्तन का मतलब जल की तरफ जाना है ना, और रसायनुवर्तन मतलब किसी खास रसायन के लिए आगे बढ़ते जाना। ठीक है, इसी प्रकार की वृद्धि होती है। जैसे एक मान लो हमारे पास वृद्धि है पराग नलिका, ठीक है, एक पाग भाग है हमारा परागकण, परागकण पराग नलिका ऐसा बनाता है, ऐसे पराग नलिका बनाता है, तो ये रसायनुवर्तन होता है, रसायनों की वजह से ये गति होती है। समझ रहे हैं बात को? ये हमेशा बीजांड मतलब यहाँ पर मादा वाला भाग होता है, ट्वेल्थ में पढ़ाया जाता है ये, ये पुष्प का मादा वाला भाग है अंडाशय। पराग नलिका हमेशा जब भी वृद्धि करती है रसायनुवर्तन है और उस रसायन के लिए आगे जाकर, अ, गति करती है। जीवों में जनन वाले चैप्टर में मैं इसको पढ़ाऊंगा डिटेल में, लेकिन फिर भी अभी हल्का हल्का याद रखना कि पौधों में तीन चार प्रकार की गति हो गई। एक गति हमारे पास प्रकाश की दिशा में, एक हो गई गुरुत्व की दिशा में, और दूसरा हो गया रासायनिक और जल के अनुसार गति। ठीक है भाई, आगे समझते हैं। तो अब हमारे पास में जो, अ, जंतु शरीर है उनमें भी वृद्धि के लिए सावधानी पूर्वक नियंत्रण नियंत्रित दिशाएं हैं। मतलब हमारे शरीर में भी जो वृद्धि है ना, जैसे मतलब देखो एक गति ये है, अब इसमें वृद्धि का कोई मतलब है क्या? नहीं है, लेकिन एक गति हमारे शरीर में धीरे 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 हुई है, जिसने मेरी नाक को ऐसे, जो मेरी आंख को ऐसे, मेरे मुंह को ऐसे बनाया है। मैं बचपन से ऐसा नहीं था भाई, अलग हुआ है, मेरे शरीर में भी गति की है तब जाके मेरा इतने बड़े हाथ से इतना बड़ा हाथ बना है, बना है ना। तो ये भी एक प्रकार की गति हुई ना।
इस गति को भी अगर आप देखो तो ये भी एक नियंत्रित गति हुई है। ऐसा नहीं कि कोई कहीं भी फैल गया कि पेट इतना बड़ा हो गया और लंबाई की जगह मेरी चौड़ाई बस बढ़ी है, लंबाई नहीं बढ़ी, सब कुछ फिक्स था ना, वैसे यहाँ पर भी हर चीज फिक्स होती है। तो हमारी भुजा और अंगुलियां जो है ना एक निश्चित दिशा में वृद्धि करती हैं, कहीं पर भी ऐसी वृद्धि नहीं करती हैं। नियंत्रित गति मंद या तीव्र हो सकती है। मंद और तीव्र इसलिए मतलब कुछ जानवर जो है बहुत तेजी से बढ़ जाते हैं, जैसे पौधे दो चार साल में बहुत बड़े हो जाएंगे, गाय भैंस लोग दो चार साल में अच्छे बड़े हो जाते हैं, पर हम लोग दो चार साल में इतने कितने ही रह जाते हैं। तो हमारी गति बहुत नियंत्रण है, बहुत धीरे धीरे ग्रो करते हैं, लेकिन जानवर बड़ी तेजी से ग्रो कर जाते हैं। उद्दीपन के लिए तीव्र अनुक्रिया होती है, सूचनाओं का स्थानांतरण भी बहुत तीव्र होना चाहिए, इसके लिए तीव्र गति चलने के लिए संचरण का माध्यम होना चाहिए। मतलब भाई ठीक है, मैं चाहता हूं कि सब कुछ नियंत्रित हो, तो उसके लिए माध्यम चाहिए ना, कौन लेके जाएगा, ये मूवमेंट कौन करवाएगा, कैसे ये सारी चीजें होंगी। तो इसके लिए विद्युत आवेग उत्तम साधन है। ये बात मैं शुरू से बता रहा हूं कि कोई भी चीज सिग्नल को यहां से वहां, यहां से वहां, चाहे वो न्यूरॉन्स का हो चाहे वो पेशियों का हो, ये सारे कंट्रोल जो है विद्युत आवेग के द्वारा ही होते हैं। और विद्युत आवेग अभी बहुत बड़ा डील नहीं है, बस इतना समझो, इसे पोटेंशियल कहते हैं कि विभव मतलब हमेशा क्या हुआ, एक तरफ ज्यादा एक तरफ कम, है ना। तो कम से अधिक, अधिक से कम की तरफ आना, अधिक जहां पे पोटेंशियल है उधर से कम पोटेंशियल की तरफ भागना, ये विभव का काम होता है, है ना। जहां धनात्मक ऋणात्मक जनरेट हो जाएगा तो धन वाला ऋण की तरफ जाएगा, ऋण वाला धन की तरफ जाएगा, ऐसा मूवमेंट होता रहता है, ठीक है। तो विद्युत आवेग के उपयोग के लिए सीमाएं हैं, हर जगह ऐसे उपयोग नहीं कर सकते इसको। ये वही कोशिकाओं तक पहुंची हैं जहां तंत्रिका ऊतक जुड़ा रहेगा, जहां पर न्यूरॉन्स रहेंगे। जैसे बालों पे नहीं जा सकता, ठीक है, नेल्स पे नहीं जा सकता, उन जगहों पे जाएगा जहां पे तंत्रिका ऊतक जुड़े हुए हैं, या तो डायरेक्टली या तो इनडायरेक्टली। जंतु शरीर की प्रत्येक कोशिका तक तो बिल्कुल नहीं है, ठीक है। कुछ कुछ दूसरे बार, एक बार एक कोशिका में विद्युत आवेग जनित होता है, संचरित होता है, तो पुनः नया आवेग जनित करने के लिए, संचरित करने के लिए कोशिका को फिर से अपनी कार्यविधि को सुचारू करने के लिए कुछ समय लेती है। जस्ट एग्जाम्पल के लिए मैं बताऊं कि यहां पर आपने मारा, ठीक है, ये पॉइंट वन सेकेंड के आसपास लगभग लगता है, मारा आपने एक बार से दो बार, तीन बार, चार बार, पांच बार, छह बार। अब इसको लगातार अगर बीस ऐसा थप्पड़ मार दो जल्दी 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 जल्दी, तो थोड़ी देर बाद आपको वो दर्द ही नहीं करेगा, वो आपको फील ही नहीं आएगा, खत्म कर देगा। तो यही बात है कि आपका सिग्नल एक बार विद्युत विभव बनाया, दिमाग लगा, फिर दोबारा बनाया, फिर दिमाग लगा, फिर दोबारा बनाया, फिर दिमाग लगा। लेकिन अगर फट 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 मारते रहोगे तो इतना जल्दी जल्दी सिग्नल बनेगा कि वापस आने का उसे टाइम नहीं मिलेगा और आपको वो संवेदना आएगी नहीं। तो विद्युत आवेग ना जनित और ना ही संचरित कर सकती है। इसमें कोई आश्चर्य नहीं कि अधिकांश बहुकोशिकीय जीव जो होते हैं याद रखना, याद रखना कि जब भी वो वापस आने के लिए उसे वक्त चाहिए तभी वो काम कर पाएगा, अदरवाइज वो काम नहीं कर पाएगा। अधिकांश बहुकोशिकीय जो जीव होते हैं विद्युत आवेग करते हैं और उसी के द्वारा अपना पूरा काम चलाते हैं, उसी के आसपास सभी कुछ काम करेंगे। फिर न्यूरॉन्स उस कोशिका तक पहुंचेगा, कोशिका को जाके बोलेगा कि यार देखो तुम्हारे लिए ब्रेन ने ना ये आदेश भेजा है। उनके पास केमिकल्स होते हैं, उस केमिकल्स के थ्रू हमारी पूरी बॉडी केमिकल की भाषा समझती है। जैसे मान लो पेट को पचाना है ज्यादा, तो पेट को पचाना है तो एक न्यूरॉन्स आएगा और बोलेगा ये एंजाइम रिलीज कर यार फटाफट पचा, वही है। तो हमारा शरीर केमिकल की भाषा, विभव की भाषा आने जाने के लिए विभव देते हैं और वहां पर केमिकल की भाषा समझ में आती है, तो फिर ब्रेन वहां से सिग्नल भेजता है, ठीक है भाई। तो केमिकल भेजता है तो वो केमिकल हमारी कोशिकाओं को ज्ञान देता है कि देखो एक काम करो, ऐसा करो। जब ये काम करेगा तो वही काम फिर ब्रेन जो केमिकल आया है वो अपना काम करवा लेगा। जैसे अगर शॉर्ट बताऊं मैं, पेट बहुत ज्यादा भर गया है तो वहां पर स्ट्रेच हुआ, बहुत ज्यादा तनाव हुआ, ये गया ब्रेन के पास में, ब्रेन से फिर सिग्नल आया और यहां से एंजाइम रिलीज हो गया, तो अब पाचन होने लग गया। तो जब पाचन बढ़ गया तो पाचन इंक्रीज हो गया, तो हो गया ना काम खत्म, और क्या, बस इतना ही काम करना है। तो यहां से यहां तक तो विभव बना, वो भी विद्युत वाला, ठीक है। इसने कुछ नहीं करवाया, सिर्फ खबरी का काम किया, यहां से यहां लेकर गया, यहां से यहां, इसके आने की वजह से एंजाइम अपने आप रिलीज हो गया और फिर पाचन बढ़ गया। तो ऐसे ही चलता रहता है इनकी कहानी। इन्हीं को संचरण करना होता है। ये प्रक्रिया बहुत धीमी होती है, कभी-कभी फास्ट भी होगी। तंत्रिका संबंधन के बिना शरीर की कोशिका तक पहुंचेगा तो इसे अपरिवर्ती स्थायी बनाया जा सकता है। धीरे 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 कंट्रोल करके हम इसे काम कर सकते हैं। बहुकोशिकीय जंतुओं द्वारा जो नियंत्रण होता है ये हार्मोन्स के द्वारा भी होता है। अभी एक नई बात है जिसे हम पोषण में पढ़ेंगे कि न्यूरॉन्स तो करवा दिए, फिर दूसरी चीज मैंने कहा जैसे ये एंजाइम है, अब कभी-कभी कुछ जगह एंजाइम नहीं आता, जैसे थायराइड ग्लैंड हो गया है ना, वृषण हो गया, तो वहां पर कंट्रोल करवाने के लिए फिर वो लोग हार्मोन्स रिलीज करते हैं जिसे हम पढ़ेंगे। तो विकास पर्यावरण के प्रति अनुक्रिया करता है, सहायता करता है। और इसके बाद हमारे पास में जो दूसरा पार्ट होता है वो है हार्मोन्स की। ब्रेन ने अपना काम तो कर दिया, अब हार्मोन्स अपना काम करेंगे, हार्मोन्स कंट्रोल करेंगे हमारी बॉडी को, और हार्मोन्स के थ्रू हम अपनी बॉडी को कंट्रोल कर पाएंगे। जैसे मान लो हमारे शरीर का उपापचय है, हार्मोन्स कंट्रोल कर रहे हैं, गुस्सा आता है एड्रेनलिन हार्मोन है, हाँ सेक्सुअल कैरेक्टर्स आते हैं, टेस्टोस्टेरोन हार्मोन है, तो वो सब अब न्यूरॉन्स के साथ साथ हमारा पूरा बॉडी हार्मोन्स की भाषा भी समझता है और उससे भी हम कंट्रोल करवाते हैं। तो ये सारा कंट्रोल जैसे न्यूरॉन्स जो है ब्रेन के थ्रू कंट्रोल करते हैं और उसके बाद फिर हमारे पास हार्मोन्स आ जाते हैं और हार्मोन्स फिर ग्राउंड पे जाकर रिएक्शन करते हैं। मतलब वही हो गया ना कि हेड ऑफिस फिर सेकंड ऑफिस, ऐसा। तो ब्रेन ने न्यूरॉन्स न्यूरॉन्स भेजकर उसको ज्ञान दिया और उसके बाद मेन काम जो है फिर हार्मोन्स करेगा। तो चलिए जनाब स्टार्ट करते हैं हम हार्मोन्स का। और हार्मोन्स क्या करते हैं इसे बहुत आसानी से समझते हैं। जैसे मान लो आपको पता है पौधे जो हैं
आ, भी हार्मोन्स रखते हैं। पौधों के पास भी हार्मोन, पौधों में पकना, पौधों का फलों का पकना, बीज का अंकुरण होना, ये सारी चीजें जो है ना हार्मोन्स के द्वारा कंट्रोल होती हैं। ये आप इलेवेंथ में बहुत डिटेल में पढ़ेंगे, लेकिन फिलहाल हल्का हल्का तो सुनना ही पड़ेगा। इनके भी नाम मैं आपको बताता हूं। जैसे प्रकाश वृद्धि करता है तो प्रकाश की दिशा में ही वो पौधा क्यों जा रहा है आपको पता है? उनके पास टिप में एक ऑक्सिन नाम का हार्मोन होता है जो प्रकाश को डिटेक्ट कर लेता है, ढूंढ लेता है कि इधर प्रकाश है, और जिधर प्रकाश है ऑक्सिन उधर तरफ उसकी मात्रा ज्यादा हो जाती है और इसीलिए वो उसी तरफ वृद्धि करवाता है। तो प्रकाश के लिए वृद्धि जो हार्मोन्स है, जैसे ये लिखा हुआ है ऑक्सिन हार्मोन है, ये प्ररोह की वृद्धि प्रकाश की दिशा में करवाता है। अग्रभाग में होता है एकदम, पौधा अगर मान लो इधर पे है ना तो इस कॉर्नर वाले भाग पे रहता है और उसमें वृद्धि करवाने में सहायक है। जिधर प्रकाश आ रहा है उधर ऑक्सीजन ज्यादा होगा, जिधर छाया वाला भाग है उधर प्ररोह थोड़ा कम होता है। धीरे धीरे ऐसा करके याद रखना, ऑक्सीजन विसरित होकर प्ररोह के छाया वाले भाग में आ जाता है, और जिस तरफ ऑक्सीजन छाया वाले भाग में आ गया और प्रकाश जिस तरफ में उस तरफ वृद्धि करेगा। प्रकाश की दूर वाली साइड में ऑक्सीजन का सांद्रण कोशिकाओं को लंबाई में वृद्धि के लिए उद्दीपित करता है। क्या समझ में आई मेरी बात? मतलब जैसे ऑक्सीजन क्या होगा, इधर से प्रकाश आ रहा है तो ऑक्सीजन उसके अपोजिट साइड जिधर प्रकाश नहीं आ रहा उधर की संख्या बढ़ गई, अब जिधर है उधर ऑक्सीजन कम हो गया तो उस तरफ जो है ना प्ररोह उस तरफ मुड़ जाता है, क्योंकि ऑक्सीजन इधर ज्यादा आ गया। तो जैसे मान लो तुम्हें टर्न लेना होता है तो कैसे टर्न लेते हो कि जब तुम्हें इधर मुड़ना है तो तुम ऐसा ऐसा टर्न लोगे, समझ रहे हो बात को? इधर मुड़ना है तो ऐसे टर्न लेते हो, दूर से आदमी टर्न ऐसे ही लेता है। वैसे ही यहां पर भी जैसे एक पौधा है, अब इसको मेरे को मान लो काटना है तो मैं इधर काट दूंगा अगर तो ये इस तरफ में गिरेगा, और इधर काट दूंगा तो इस तरफ में गिरेगा। तो वैसे ही अगर पौधे को इधर घुमाना है तो इधर तरफ ऑक्सीजन की मात्रा बढ़ा दो तो ये पौधा इस तरफ मुड़ जाता है, ऐसे ही। तो अतः प्रकाश पादप की ओर मुड़ता हुआ दिखाई देता है। और ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाएगा कि ऐसा क्यों होता है, तो बताना ऑक्सिन प्रकाश के अपोजिट डायरेक्शन पे छाया वाले भाग में बढ़ जाता है, जिसकी वजह से वो मुड़ जाता है और प्रकाश की तरफ बढ़ता चला जाता है। उसी तरह एक और हार्मोन है जिसका नाम है जिब्रेलिन्स, जो ऑक्सिन की तरह ही वृद्धि करने में सहायक है। जिब्रेलिन्स भी वही है, मतलब इसके बहुत सारे काम है, एक काम तो नहीं है, पर टेंथ में इतना ही पढ़ना है कि ये भी तने की वृद्धि करवा रहा है, बढ़िया चौड़ा मोटा करने में मदद करता है जिब्रेलिन्स। इसके अलावा एक और हार्मोन है साइटोकाइनिन, जैसा नाम है वैसा ही काम है साइटोकाइनिन, जो कोशिका के विभाजन में सहायक है, प्रेरित करता है कोशिका का विभाजन। जितना ज्यादा विभाजन उतना ज्यादा वृद्धि, उतने ज्यादा कार्यक्रम, ये भी बात हो गई। तो जहां तीव्र विभाजन होगा वहां साइटोकाइनिन होगा। अब तुम सोच के देखो कि पौधों में सबसे ज्यादा विभाजन कहां पर होता है, तो टिप में। पौधों का केवल टिप विभाजित करता है, टिप मतलब समझते हो, ऐसे ये जड़ है तो ये प्ररोह का सिर्फ ऊपरी भाग विभाजित करता है बस, और जड़ का भी एकदम कॉर्नर वाला भाग। बाकी ये जो बने रहते हैं ना बीच में, सब विभाजन विभाजन नहीं करते, एकदम कॉर्नर के टिप के अलावा कोई विभाजन नहीं करता है। तो याद रखना, विशेष रूप से फलों में, बीजों में यहां पर वृद्धि की ज्यादा जरूरत होती है तो वहां ज्यादा ये पाए जाते हैं। फल बीज बड़ी जल्दी जल्दी बनते हैं ना यार, तो वहां पर ज्यादा पाए जाते हैं। तो ये वो हार्मोन्स हैं जो वृद्धि में सहायक करते हैं, ये वृद्धि को बढ़ाते हैं, ये वृद्धि को बढ़ाते हैं। कौन? जैसे ऑक्सिन हो गया, प्ररोह की वृद्धि, आपके जिब्रेलिन्स हो गई, तने की वृद्धि, साइटोकाइनिन्स हो गई, विभाजन को बढ़ाना, ठीक है। लेकिन एक हार्मोन और है, ठीक है, जिसका नाम है एब्सिसिक एसिड, वो वृद्धि को रोकता भी है। तुम कहोगे यार वृद्धि को रोकना जरूरी होता है भाई साहब, कभी-कभी जैसे मान लो बसंत का मौसम आ गया, पतझड़ भी जरूरी है पौधों के लिए, समझ रहे हैं ना, पतझड़ भी जरूरी है पौधों के लिए। तो पतझड़ होना या विपरीत परिस्थिति चल रही है, जैसे मान लो एक बीज है, अब बीज गर्मी के मौसम में सूख जाता है, वो उसके लिए विपरीत परिस्थिति है, सूख गया। सूखा तो ये फायदा हुआ कि जब अगली बार वो मौसम सही आएगा तो अंकुरण कर सकता है, अगर वो जिंदा रहता तो मर जाता, इसलिए उसने अपने आप को सुखा लिया, पानी के बिना रह लिया, ताकि उसे जिंदा रहने के लिए आसानी हो जाए, और 9-10 महीने तक वो जिंदा रह लेता है फिर बीज। नहीं, सोच के देखो, एक पौधा जिसके बीज को आप मरा मान लेते हो, अगर आप उसे उस चने को 20, 25, 3, 2-3 महीने बाद, 4 महीने बाद भी अगर आप उसका अंकुरण कर दो तो वो भी अंकुरित होकर नया बीज बना लेता है, बनाता है ना। जिस आम को खाकर तुम आम के बीज को फेंक देते हो, सोचो वो बीज पड़े पड़े कुछ दिनों के बाद भी, मतलब हो सकता है 150 दिन के बाद भी अगर तुम उसे लगा दोगे जमीन पे तो वो अंकुरित हो जाए। सोचो 50 दिन वो कैसे रहता होगा, अपनी वृद्धि को रोक लेता है, साधु वाली अवस्था में चला जाता है। और याद रखना कुछ हार्मोन ऐसे भी हैं जैसे एब्सिसिक अम्ल, वृद्धि को संदमित करके हार्मोन को, उदाहरण है पत्तियों का मुरझाना भी इन्हीं के प्रभाव में है, ये लोग ही ऐसे काम करते रहते हैं। अब आते हैं मनुष्यों में कि यार मनुष्य कैसे कंट्रोल करते हैं, ह्यूमंस में कैसे कंट्रोल होता है सारे हार्मोन्स। तो अभी इसका सिर्फ नाम सुनना है, नाम सुने रहो ताकि इलेवेंथ में जाके ऐसा लगे हो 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 ये कौन सी ग्रंथि है। तो ऊपर से लेकर नीचे तक हमारे पास बहुत सारी ग्रंथियां हैं, नाम सुन लो फिर बताता हूं। जैसे पीनियल ग्लैंड, पीयूष ग्रंथि, पीनियल ग्लैंड इसे अपन कहते हैं, ये ग्रंथि है। नीचे पीयूष ग्रंथि है, मास्टर ग्लैंड है भाई साहब, पूरे ब्रेन को सबसे ज्यादा अटैक करती है, मतलब रह रखती है, ठीक है। एक यहाँ पे ग्रंथि हाइपोथैलेमस, ये तो आपके ब्रेन का दादाजी है, मतलब ये मान लो पीयूष पापा हैं तो ये दादाजी है, मास्टर का मास्टर है, मास्टर को ये आदेश देता है। तो हाइपोथैलेमस ब्रेन का भाग है, लेकिन वो हार्मोन्स भी रिलीज करता है। उसी तरह पीयूष ग्रंथि, ये भाई साहब पूरे शरीर को नियंत्रित करता है, किसको बढ़ाना है किसको घटाना है, वो पीयूष ग्रंथि का ही काम होता है, समझे। तो नाम तो सुने रहो, पीयूष ग्रंथि, ये तो पता नहीं कि पैर में है पीयूष ग्रंथि, ऐसा मत बोल देना, ब्रेन के पास में ही है, पश्चिम मस्तिष्क के भाग में पीयूष ग्रंथि होती है, उसी के पास में पीनियल ग्लैंड होती है। हाइपोथैलेमस तो आप जानते ही हैं अग्र मस्तिष्क का भाग है। अगली कहानी, फिर इसके बाद यहाँ पे दो ग्रंथियां होती हैं गले के पास में, एक पैराथायराइड और एक होती है थायराइड। तो ये है आपका पता नहीं कौन सा हिंदी वाला परावटुकर, ये जो है पैराथायराइड है, पैराथायराइड
ये नाम आपने बहुत सुना होगा, पैराथायरॉयड। थायराइड लोगों को बीमारी हो जाती है ना, थायराइड, तो आप ये देख रहे हैं इसमें कि ये जो बड़ा सा भाग है ये पैराथायरॉयड का भाग है, इसके बीच में छोटे-छोटे दो चार भाग होते हैं, उसे पैराथायरॉयड कहते हैं, थायराइड कहते हैं। इसके बाद उसके जस्ट नीचे, पैराथायरॉयड के जस्ट नीचे आप देखो यहाँ पे फेफड़ा जहां से बट रहा होता है, यहाँ पर एक विशेष प्रकार की ग्रंथि होती है जिसे कहते हैं थाइमस। ये सिर्फ बच्चों में 14 साल तक, मतलब याद रखना 12 से, मतलब ऐसा मान लेते हैं 12 से 14 साल तक ही रहती है, 12 से 14 साल तक रहती है, उसके बाद ये खत्म हो जाती है, साल तक रहेगी, ठीक है। जन्म के समय ये सबसे बड़ा रहता है और उसके बाद वो मरने लग जाता है, तो ये ग्रंथि है। फिर इसके बाद नीचे की तरफ में जाएं तो अग्नाशय है यहाँ पर, है ना, अग्नाशय है, लीवर है, है ना, अधिवृक्क ग्रंथि है। अधिवृक्क मतलब समझते हैं ना, अग्नाशय, हाँ अग्नाशय, लीवर, है ना, अग्नाशय के बाद पैंक्रियाज, लीवर, अधिवृक्क ग्रंथि, एड्रिनल, और नीचे फिर ये वृषण ग्रंथि है। तो नाम बस सुने रहना, थोड़ा थोड़ा काम सबका बताएंगे जाएंगे। अगर आप फीमेल्स में जाएं तो फीमेल में बाकी सब ग्रंथि होंगी, वृषण की जगह अंडाशय पाया जाएगा। आप फीमेल्स में यही देखेंगे, उनके पास भी पीनल, हाइपोथैलेमस, पीयूष ग्रंथि, पैराथायरॉयड, थायराइड, थाइमस, इनके पास भी अग्नाशय, अधिवृक्क, बस इनके पास अंडाशय पाया जाएगा। तो आपको बस एक काम करना है, सभी ग्रंथियों के नाम लिखने हैं, बस एक फ्लो चार्ट बनाइए, लिखिए कि हाइपोथैलेमस, पीनियल, पीयूष ग्रंथि, है ना, थायराइड, पैराथायरॉयड, थाइमस होता भी है और खत्म भी हो जाता है। फिर अधिवृक्क ग्रंथि, फिर आपके पास में अग्नाशय हो गया, लीवर हो गया, है ना, ये सब ग्रंथियां। सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी आपके शरीर की? सबसे बड़ी ग्रंथि लीवर, ठीक है, लीवर मतलब सबसे बड़ी ग्रंथियों में से एक माना जाता है, यकृत जिसे अपन कहते हैं, और उसके बाद अंडाशय और वृषण रिस्पेक्टिवली मेल और फीमेल में। अब अगर हम धीरे धीरे बात करें तो हॉर्मोन्स जो है ना भैया, वो हमारे शरीर में डायरेक्टली अटैक करते हैं, डायरेक्टली काम करते हैं। तो अगर मैं बात करूं कि एड्रिनल ग्रंथि जो है वो सीधा रुधिर में स्रावित हो जाता है, डायरेक्टली ब्लड में चला जाता है। तो ग्रंथियां भी दो प्रकार की हैं, एक को आप अंतःस्रावी कहते हो, एक को बहिर्स्रावी कहते हो। अंतःस्रावी वो होता है जो डायरेक्ट ब्लड में रिलीज करती है, ब्लड से पूरे शरीर में जाएगा, अंतःस्रावी है ब्लड के अंदर से। बहिर्स्रावी है वो ऐसी कहीं पे भी रिलीज कर देता है और वो लोकल जगह पे रिलीज हुआ, बस खत्म, वो बहिर्स्रावी है। तो एड्रिनल ग्लैंड जो है बहुत खास ग्लैंड है। आपके शरीर में अचानक से जो बीपी भी बढ़ता है ना, वो इसी की वजह से बढ़ता है। सिगरेट पीने के बाद, स्मोकिंग करने के बाद भी जो बीपी बढ़ता है ना, वो इसी की वजह से बढ़ता है, यही खराब होता है। सो एड्रिनल सीधा रुधिर में जाता है, शरीर के विभिन्न भागों तक पहुंचा दिया जाता है, हृदय सहित बहुत सारे अंगों में विशिष्ट ऊतकों पर कार्य करता है, ब्लड प्रेशर बढ़ा देता है। तो बस सीधा सा काम है कि भैया एड्रिनल जो है वो ब्लड के थ्रू पूरे शरीर में जाएगा, हार्ट बीट बढ़ा देगा। अब हार्ट बीट बढ़ा दिया ताकि हमारी पेशियों को अधिक ऑक्सीजन की आपूर्ति हो सके, इसलिए ये बात याद रखना, ये इमरजेंसी का हार्मोन है, ये इमरजेंसी का हार्मोन है, ये इमरजेंसी हार्मोन है मेरे बच्चे, ये बात याद रखना। जब तुम एकदम विकट परिस्थिति पे हो तब तुम्हारे शरीर में ये आता है और तुम्हें ज्यादा ऑक्सीजन दिलवाने के लिए बीपी को बढ़ा देता है, सर्कुलेशन बढ़ेगा, ऑक्सीजन ज्यादा मिलेगा, ऑक्सीजन ज्यादा मिलेगा तो ऊर्जा ज्यादा मिलेगी, ऊर्जा ज्यादा मिलेगी तो दौड़ने की ताकत अच्छी मिलती है।
ठीक है। पाचन तंत्र त्वचा में रुधिर की आपूर्ति कम हो जाती है क्योंकि इस अंगों की छोटी छोटी धमनियों के आसपास की पेशियां सिकुड़ जाती हैं, तो पाचन तंत्र और बाकी जो जगह है वहां पर ब्लड रुक जाता है, जहां पे ज्यादा आवश्यक है वहां पर जाने लग जाता है। यह रुधिर की दिशा हमारी कंकाल पेशियों की ओर कर देता है, पूरी तरह से इन हृदय जो है ना कंकाल पेशियों की तरफ चला जाता है। मतलब ना पाचन अभी जरूरी थोड़ी यार, इमरजेंसी चल रहा है, तुम्हें पाचन का पड़ा हुआ है, तुम्हें बाकी काम पड़े हो नहीं, टोटल जो है दौड़ने भागने में। जस्ट एग्जांपल के लिए पीछे अचानक से दिख जाए तुम्हें कि भूत है, सांप आ गया, कुत्ता पड़ गया, तो तुम जिंदगी में तेज इतना नहीं दौड़े होगे जितना तेज अब दौड़ोगे। रीजन है एड्रीनलिन, ऐसा हार्मोन जो पूरे शरीर के काम को छोड़कर बस ये लगा देता है कि आज दौड़ना है, आज दौड़ेंगे नहीं तो मार दिए जाएंगे, ठीक है, तो मर जाएंगे, या तो सांप काट, काट देगा, या तो भूत पकड़ लेगा, या तो कुत्ता काट देगा। तो आदमी एकदम जी जान लगाकर भागता है, पूरी ताकत लगा के भागता है, और वो एड्रेनलिन की वजह से होता है। पूरे शरीर में ब्लड को रोक देगा, सिर्फ कंकाली पेशियां ये जो हमारी बात मानती हैं उन तक सिग्नल जाएगा और भाग। इसके बाद आदमी डायफ्राम तथा पसलियों की पेशियों के संकुचन से श्वसन दर भी बढ़ जाती है। डायफ्राम पसलियां तेजी से सांस काम करती हैं, पिछले चैप्टर में मैंने पढ़ाया था, और इससे भी आपकी श्वसन दर भी बढ़ जाती है। तो सांस तेजी से लेना बढ़ गया, ब्लड तेजी से बढ़ गया, आपके शरीर में एकदम इमरजेंसी का माहौल चल रहा है। ये सभी क्रियाएं जंतु शरीर को स्थिति से निपटने के लिए तैयार करती हैं, एकदम स्थिति से अंता मतलब एकदम विकट परिस्थितियों से लड़ने के लिए तैयार हैं। अतः हार्मोन्स जो है हमारे शरीर का भाग है, जो हमारे शरीर में नियंत्रण समन्वय का दूसरा मार्ग है, दूसरा तरीका हो गया हमारे शरीर में कि ये भी हमारे शरीर में हेल्प करता है। तो ये एड्रेनालिन की बात हो गई। एक आध हार्मोन की बात करते हैं, जैसे आप सभी ने नमक के पैकेट में सुना होगा कि आयोडीन युक्त नमक, आयोडीन युक्त नमक, आयोडीन युक्त नमक। क्यों चाहिए आयोडीन भाई? आयोडीन की जरूरत होती है हमारे गले के पास थायराइड ग्लैंड है, थायराइड ग्लैंड थायरोक्सिन बनाती है। अब वो थायरोक्सिन बनाने के लिए जरूरी है आयोडीन, और अगर आयोडीन नहीं बनेगा तो ये फूल जाता है, गलघोटू हो जाता है, और शरीर में आपकी आयोडीन की कमी से, थायरोक्सिन की कमी से आपके शरीर में जो वृद्धि होनी चाहिए वो नहीं होता। तो हार्मोन्स आपके बहुत शरीर में उपापचय वृद्धि भी करवाता है, अगर वो नहीं रहेगा तो भी रिएक्शन होता है। जैसे आपने देखा होगा आयोडीन युक्त नमक अवटु ग्रंथि, उसे थायराइड जिसे अपन कहते हैं, थायरोक्सिन हार्मोन बनाता है। ये क्यों चाहिए? उपापचय, तेजी से अभिक्रियाएं वगैरह कराने के लिए शरीर में चाहिए। सो आयोडीन आवश्यक है। थायरोक्सिन कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन तथा वसा का उपापचय करवाता है, जिससे हमें शरीर को ऊर्जा मिलती है, ताकत मिलती है, अच्छा चलता है, शरीर में नियंत्रण करता है ताकि वृद्धि के लिए उत्कृष्ट संतुलन बना रहे, बढ़िया उत्कृष्ट वगैरह सब कुछ चलता रहे। थायरोक्सिन के संश्लेषण के लिए आयोडीन चाहिए। यदि आहार में आयोडीन की कमी है तो संभावना है कि ग्वाइटर से ग्रसित हो सकता है, ग्वाइटर वही गलघोटू, वो रोग हो जाएगा। तो भैया आयोडीन आपको चाहिए आपके उपापचय के लिए, आयोडीन इसलिए चाहिए ताकि थायरोक्सिन बना सकें। अब आयोडीन नहीं तो थायरोक्सिन नहीं, थायरोक्सिन नहीं तो ग्वाइटर नामक रोग आपको हो जाएगा।
कभी-कभी ऐसे व्यक्तियों के संपर्क में आते हैं जो बहुत बौने होते हैं। क्यों हो गए भैया? उनके पास भी विशेष प्रकार के हार्मोन्स होते हैं, वृद्धि हार्मोन्स नहीं बन पाते हैं तो वो बौने हो जाते हैं। तो क्यों हुआ? पीयूष ग्रंथि से एक हार्मोन आता है जिसका नाम है वृद्धि हार्मोन, ग्रोथ हार्मोन। वो रिलीज नहीं हुआ, आदमी बौना पड़ गया। ज्यादा रिलीज हो गया, आदमी बहुत लंबा आठ फीट दस फीट का हो जाता है। तो इसका नाम इंगित करता है वृद्धि हार्मोन शरीर की वृद्धि और विकास के लिए आवश्यक है। यदि बाल्यकाल में हार्मोन की कमी हो जाए तो आदमी बौनापन पड़ जाता है। तो सोचो कि एक हार्मोन बस आपके शरीर में कितना बड़ा रोल प्ले कर रहा है, ये जरूरी है। अगर ये हार्मोन्स नहीं होंगे तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती हैं। एक और खासकर हार्मोन्स का अगर आप देखोगे तो जैसे ग्यारह बारह साल के बाद जब लड़का लड़की बड़े होते हैं तो उनमें कुछ खास चेंज नजर आने लग जाते हैं। जिस उम्र में आप हैं, जिस उम्र में आपके मित्र होंगे, थोड़ी बहुत बियर्ड्स आनी शुरू हो जाएंगी, फीमेल की आवाज़ सुरीली होने शुरू हो जाएंगी, ब्रेस्ट साइज इंक्रीज होने लग जाएंगे, शरीर में एक अलग सा हार्मोनल बदलाव, नाटकीय परिबदलाव दिखाई देगा, जिसे आप भविष्य में देखेंगे। तो ये सारे बदलाव जो आपको दिखाई देंगे, है ना, मतलब शरीर में, आवाज में, हाव भाव में, देखने के नजरिए में, ठीक है, जिसे सेक्सुअल चेंजेस कहते हैं आपकी बॉडी में, ये सब दिखाई देने लग जाएंगे। और ये भी हार्मोन्स की वजह से होता है। लड़कों में टेस्टोस्टेरोन, एंड्रोजन और फीमेल में प्रोजेस्टेरोन और एस्ट्रोजन के द्वारा होता है। सो अगर आप बारह तेरह साल की उम्र में हैं तो आपने परिवर्तन यौवनारंभ देखा होगा। यौवनारंभ मतलब आपके अंदर एक प्यूबर्टी, एक एज होती है जो आ गई है, और उस एज में नर में टेस्टोस्टेरोन तथा मादा में एस्ट्रोजन नामक हार्मोन आपकी बॉडी के इतने बड़े चेंज, जस्ट लाइक बियर्ड आना, आवाज का लड़कों का भारी होना, लड़कियों की आवाज सुरीली होना, ठीक है, लड़कियों के बाल बड़े होना, लड़कों के अंदर मस्कुलिन बिहेवियर, मतलब लड़के थोड़ा सा हट्टे कट्टे होते जाते हैं, लड़कियां थोड़ी सी सॉफ्ट होती चली जाती हैं। ये बदलाव फीमेल्स में मेंस्ट्रुअल साइकिल का आना, आर्तव चक्र का आना, ये सब हार्मोन्स की वजह से होती। तो देख रहे हो आपके हार्मोन्स इतना ज्यादा काम करवाते हैं आपके लिए, ठीक है, बहुत काम करवाते हैं। इसी के अलावा बहुत लोगों को आपने सुना होगा कि भैया शक्कर नहीं खाना है, शक्कर नहीं खाना है, क्यों? शुगर हो गया है। क्यों हुआ? शुगर इसलिए होता है कि आपके शरीर में एक हार्मोन है जिसका नाम है इंसुलिन। अगर वो रिलीज होगा तो ग्लूकोज का अच्छा पाचन होगा, इंसुलिन नहीं है, ग्लूकोज का पाचन नहीं हुआ तो हार्मोन्स आपकी कमी बीमारी भी फैलाती है। सो जो लोग मधुमेह के रोगी हैं वो इंजेक्शन भी लेते हैं और उसका उत्पादन जो है अग्नाशय से होता है। तो अग्नाशय भी एक भाग है जहां से इंसुलिन नामक हार्मोन बनता है, और अगर वो नहीं बनेगा तो आपको जो है शर्करा को नियंत्रित भी करता है, इसका नाम है इंसुलिन, जिसका नाम है इंसुलिन, ये मेंटेन भी करता है। पर अगर वो उचित मात्रा में नहीं होगा तो शर्करा बढ़ गई, और शर्करा बढ़ी तो हो गया शुगर तुमको, और क्या हानिकारक प्रभाव तो पता ही होगा, कारण बनता है। तो इंसुलिन नामक हार्मोन जो अग्नाशय से बनता है, अगर उसकी मात्रा कम हो गई तो आपको जो है शुगर नामक रोग हो जाएगा, मधुमेह नामक रोग हो जाता है। इसी के हिसाब से हार्मोन्स का परिशुद्ध मात्रा में होना चाहिए, मतलब ना ज्यादा ना कम, बराबर चले और आपके शरीर को मेंटेन करता रहे और आपके शरीर में इसकी मात्रा जो है वो मेंटेन रखे, ना ज्यादा ना कम। अगर मात्रा बढ़ गई तो भी दिक्कत, अगर मात्रा कम हो गई तो भी दिक्कत है।
इसलिए जैसे ही आपके शरीर में शर्करा की मात्रा बढ़ती है, आपके अग्नाशय को पता चलता है कि भैया शक्कर ज्यादा हो रहा है, तो इंसुलिन रिलीज होता है और उसे पचा देता है। पचाने के बाद इंसुलिन अपने आप कम हो जाता है कि यार ठीक है यार, एक बार इस तरह शर्करा स्तर कम हो गया तो आपका इंसुलिन कम हो जाएगा। फिर तो आपके शरीर में हार्मोन्स ऐसे ही काम करते हैं, जब जब आपको जरूरत पड़ेगी तब तब वो काम करते रहेंगे और उसके बाद आपको वो डिटेक्ट करने में, पहचानने में मदद करते रहेंगे। अगले बिंदु पे आते हैं। ये एक टॉपिक है, ये पूछा जाएगा कि कौन कहां पे क्या हेल्प करता है। जैसे एक डायग्राम है, ये पढ़ाना बहुत जरूरी था कि इससे बिना काम नहीं बन पाएगा। जैसे वृद्धि हार्मोन है, ये पीयूष ग्रंथि से आता है, वृद्धि करवाता है। थायराइड ग्रंथि कहां से आता होगा बताओ, है ना, थायराइड ग्रंथि से थायरॉक्सिन रिलीज होता होगा, थायरॉक्सिन, ये फुल फॉर्म फिल कर लेना। और क्या काम है इसका, वृद्धि के लिए उपापचय का नियमन करवाना। इंसुलिन कहां से आता है बेटा, अग्न्याशय, ठीक है, पेंक्रियाज जिसे कहते हैं, और ब्लड के सर्कुलेशन को मेंटेन करते हैं। टेस्टोस्टेरोन वृषण क्या करवाता है भैया, द्वितीयक लैंगिक लक्षण क्या मेंटेन करवाता है बेटा, द्वितीयक लैंगिक लक्षण मेंटेन करवाता है कि द्वितीयक लैंगिक लक्षण क्या है ये मेंटेन करवाएगा। अंडाशय भैया ये कौन सा हार्मोन रिलीज करेगा, ये रिलीज करेगा एस्ट्रोजन, और ये एस्ट्रोजन जनाब फीमेल में द्वितीयक लैंगिक अंगों का मासिक चक्र का नियमन करवाता है। एड्रेनलिन, एड्रिनल ग्रंथि याद रखना, आपका heart rate, blood pressure, blood pressure increase करवाता है, श्वसन जो होता है उसकी दर को बढ़ाता है, ठीक है, और आपका जो हार्ट रेट है, मतलब आपका जो हृदय का काम करने का तरीका है उसको भी बढ़ा देता है। और सबसे आखिरी में मोचक हार्मोन, जिसे अपन कहते हैं पिट्यूटरी ग्रंथि से हार्मोन के स्रावत को प्रेरित करता है, रिलीजिंग हार्मोन है, और ये आता है आ, मतलब जिसे अपन कहते हैं पिट्यूटरी, पीयूष ग्रंथि से, पीयूष ग्रंथि पिट्यूटरी से आएगा और पिट्यूटरी ग्रंथि से हार्मोन के स्रावण को प्रेरित करता है। मोचक हार्मोन, सॉरी मोचक हार्मोन पीयूष ग्रंथि से नहीं, हाइपोथैलेमस से आते हैं, हाइपोथैलेमस से आते हैं। तो ये याद रखना, जो हमारा हाइपोथैलेमस होता है वो पूरी तरह से पिट्यूटरी को, हाइपोथैलेमस होता है, थैलेमस, ये जो है पिट्यूटरी को पूरा काम करवाता है कि भैया पिट्यूटरी क्या कर रही है क्या नहीं कर रही है, ये सारे काम यही डिसाइड करेगा। तो ये हो गई कहानी खत्म बाबूजी, ये सारे पॉइंट अच्छे से लिखिए और ये पॉइंट यहाँ पर तुम्हारे चैप्टर्स खत्म हो जाते हैं। तो मुझे उम्मीद है ये टॉपिक बहुत आसानी से समझ में आ गया होगा। One Shot ही है, जब हम लाइव में और बहुत सारी चीजें आएंगे तो आपकी सभी समस्याओं का समाधान इस टॉपिक पे करेंगे। मुझे उम्मीद है आपको टॉपिक पसंद आया होगा। So love you all guys, video को लाइक जरूर करें, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए हमारे साथ, ताकि इस चैनल की सारी नोटिफिकेशन आप तक मिलती रहे। Love you all guys, bye bye.